हेलो बच्चों, आज जो हम टॉपिक आपके लिए लाए हैं वो है centripetal force और centrifugal force, यानी circular motion का आज सबसे मेन टॉपिक आ गया है। अभी तक आप पढ़ रहे थे circular motion के अंदर की काइनेमेटिक्स, कि भाई एक्सेलरेशन कितनी तरह के होते हैं, कि भाई एंगुलर वेलोसिटी क्या चीज़ है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या चीज़ है। आज जो टॉपिक हमको बच्चों पढ़ना है ना, वो बताएगा कि circular motion किस फोर्स की वजह से होता है, कौन कौन सी फोर्स यहां पे खेल खेलेंगी, इसके बारे में बात करेंगे आज के टॉपिक में। Centripetal and centrifugal force. आपको कंफ्यूजन भी होगा कब सेंट्रीपीटल लगती है कब सेंट्रीफ्यूगल लगती है। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम Alakh Pandey, चैनल Physicswallah, और आज टॉपिक है Circular Motion zero three, जिसमें हम पढ़ेंगे dynamics of circular motion. Dynamics of circular motion. बच्चों किसी भी चीज की डायनेमिक्स की अगर हम बात करें तो बच्चों डायनेमिक्स किसी भी चीज की होती है, डायनेमिक्स किसी भी चीज की होती है कि कौन कौन सी फोर्स उस पर लग रही है, किसकी वजह से मोशन हो रहा है। मतलब आज हमें सारी खेल सारी बातें करनी है फोर्सेस के ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए कोई circular motion हो रहा, मान लीजिए कोई भी दुनिया का circular motion हो रहा। एक बात बताइए, अगर circular motion हो रहा तो इस जगह पे वेलोसिटी ऐसे टेंजेंट के अलोंग, यहाँ पे वेलोसिटी ऐसे टेंजेंट के अलोंग, यहाँ पे वेलोसिटी ऐसे टेंजेंट के अलोंग, वेलोसिटी ऐसे टेंजेंट के अलोंग। मुझे ये बताओ circular motion में वेलोसिटी चेंज होती है या नहीं होती है? डेफिनेटली circular motion में वेलोसिटी चेंज होती है। कैसे चेंज होती है? आप देख रहे हो वेलोसिटी का डायरेक्शन लगातार बदल रहा है। हो सकता हो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड भी चेंज हो, हो सकता है कि ये जो वेलोसिटी है इसकी वैल्यू भी चेंज हो, सिर्फ हो सकता है, पक्का नहीं है। पर हां डायरेक्शन तो हमेशा चेंज होगा, डायरेक्शन तो हमेशा चेंज होगा। भाई अगर circular motion है, बॉडी गोल गोल घूम रही है, तो वेलोसिटी का डायरेक्शन तो हमेशा चेंज होगा। अच्छा, वेलोसिटी में चेंज आने की वजह से पैदा होता है एक्सेलरेशन, यानी अगर circular motion है तो एक्सेलरेशन है, ये बात लिख लो। अगर circular motion है तो एक्सेलरेशन है, अगर circular motion है तो एक्सेलरेशन है, क्योंकि circular motion का मतलब बॉडी घूम रही है, घूमने का मतलब वेलोसिटी का डायरेक्शन तो पक्का चेंज हो रहा है, क्या पता साथ में मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रहा हो, पर मैग्नीट्यूड के बारे में नहीं भी पता तो भी ये तो श्योर है ना कि वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है। वेलोसिटी में कोई भी चेंज आएगा तो पैदा होगी एक्सेलरेशन, और डायरेक्शन चेंज होने की वजह से जो एक्सेलरेशन आती है उसको हम बोलते हैं centripetal एक्सेलरेशन।
Centripetal acceleration, centripetal acceleration. और भी तरह की एक्सेलरेशन हो सकती है, ऊपर जाओ यूट्यूब पे टाइप करो centripetal and tangential acceleration Physicswallah या circular motion zero two Physicswallah, तो मैं चार तरह की एक्सेलरेशन में बताऊंगा जो circular motion में होती है। डिटेल में समझना उसको बहुत मजा आएगा, बता चुका हूं। वापस आते हैं यहां पे, यानी अगर circular motion है तो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन है, अगर circular motion है लिख लो तो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन है, बिना सोचे बोल सकते हैं। अच्छा, अब एक बात बताओ मुझको, जैसे मैंने इसको बोल दिया एसी सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन, कई लोग इसको ए आर भी लिखते हैं। क्यों ए आर लिखते हैं? क्योंकि सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन ऐसे लगती है, towards the centre along the radius, towards the centre along the radius, towards the centre along the radius. ये डायरेक्शन होता है सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन का। जो वेलोसिटी को चेंज करने वाली एक्सेलरेशन है उसका डायरेक्शन कहीं पे भी, जैसे मान लो यहां पे मैं बनाऊं वेलोसिटी ऐसे, तो उसका डायरेक्शन यहां से ऐसे, किसका? सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन का। इस पॉइंट से towards the centre along the radius, radius के अलोंग सेंटर की तरफ, यानी जो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन है वो वेलोसिटी से नब्बे डिग्री पे होता है। जो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन है वो वेलोसिटी से नब्बे डिग्री पे होता है, ठीक है। अब उसको कई बार एसी, कई बार एआर, आर मतलब रेडियल की रेडियस के अलोंग लग रही। चलो भाई यहां तक बात समझ में आ गई। सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला भी हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है we square by are या r omega square, where v is velocity, r is radius, r is radius, r is radius and omega is angular velocity. Omega is angular velocity. Angular velocity का भी पूरा लेक्चर चल चुका है, पहला लेक्चर इसी पे है कि एंगुलर वेलोसिटी क्या होती है, circular motion जीरो वन। देखो चालीस मिनट तक बताया एंगुलर वेलोसिटी के बारे में, सिर्फ छोटी सी बात में नहीं किया, पूरा बताया। तो भाई यहां तक कहानी हमें पता थी, आज आगे समझो। अब मुझे बताओ कि एक्सेलरेशन को पैदा करने वाला कौन होता है? फोर्स। एक्सेलरेशन को पैदा करने वाली होती है फोर्स, या फोर्स को पैदा करने वाला एक्सेलरेशन होता है। बताओ पहले मुर्गी आई कि अंडा? अंडा की मुर्गी। <laughs> फोर्स की एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन की फोर्स। बोल भाई, मेरे ख्याल से तो पहले फोर्स आई यार। जब फोर्स लगती है तभी तो बॉडी की स्पीड चेंज होती है, तभी तो एक्सेलरेशन आता है। मतलब सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन बाद में आया होगा, पहले आई होगी सेंट्रीपीटल फोर्स, सेंट्रीपीटल फोर्स। तो डेफिनेटली डेफिनेटली जो भी बॉडी circular motion में है उस पे डेफिनेटली लग रही होगी सेंट्रीपीटल फोर्स, और उस फोर्स की वजह से बना होगा एक्सेलरेशन, जिसकी वजह से चेंज हुआ होगा वेलोसिटी का डायरेक्शन, है ना। बातों को उल्टे तरह से अब देखो, डायनेमिक्स की ये चीज हुई क्यों, डायनेमिक्स बताता है इसका रीजन क्या है, काइनेमेटिक्स बताता है कैसे कैसे हुआ, वेलोसिटी कैसे, टाइम कितना लगा, डिस्प्लेसमेंट कितना। डायनेमिक्स बताता है ये चीज हुई क्यों, ये हुई क्यों, because of this centripetal force. अब बात आती है सर सेंट्रीपीटल फोर्स का डायरेक्शन और उसका फॉर्मूला, क्योंकि फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है।
तो यार डायरेक्शन की बात करो तो फोर्स का डायरेक्शन तो वही होता है जो एक्सेलरेशन का होता है। सबने ये तो पढ़ रखा होगा Newton second law, F is equals to M A, F is equals to M A। F पे भी वेक्टर साइन, ए पे भी वेक्टर साइन, मतलब दोनों का डायरेक्शन सेम है। फोर्स उसी डायरेक्शन में लगती है जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है ना, या वाइसे वर्सा समझ लो, एक्सेलरेशन उसी डायरेक्शन में होता है जिस डायरेक्शन में फोर्स। मतलब ये जो फोर्स है centripetal force, ये भी लगेगी किधर? Towards the centre along the radius, towards the centre along the radius, towards the centre along the radius, कहीं पे भी towards the centre along the radius, किसी भी जगह पे आप हो, ठीक है। अच्छा अच्छा, तो centripetal force का डायरेक्शन क्या है? Towards the centre along the radius, जिधर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है। फिर आता है कि इसका फॉर्मूला क्या होगा सर, centripetal force का फॉर्मूला क्या होगा? तो यार फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? Mass into acceleration. तो centripetal force का formula mass into centripetal acceleration. अब सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कितनी है? We square by are. तो या तो m v square by r लिख लो, या तो m <clears throat> और ए सी की जगह लिख सकते हैं आर ओमेगा स्क्वायर. तो या तो ये फॉर्मूला याद रखो centripetal force का, या ये फॉर्मूला। सिंपल है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला याद कर लो, we square by are या आर ओमेगा स्क्वायर, और फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, वहां से रट सकते हैं। बहुत बढ़िया, तो हमें समझ में अभी तक इतनी बात आई, इसको दिमाग में हम डालेंगे, नोट्स में डालेंगे, जिंदगी में डालेंगे, क्या कि यदि कि यदि बॉडी circular motion में है तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहां से आएगा? सेंट्रीपिटल फोर्स से आएगा। सेंट्रीपिटल फोर्स किधर लगती है? Towards the centre. Formula क्या होता है? M v square by r m r omega square. चलो भाई, अभी आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन मिला है centripetal force का। अरे रे रे, ये तो सिर्फ शुरुआत है, राजा को रानी से प्यार हो गया, उसके बाद कहानी असली स्टार्ट होती है। तो अब स्टार्ट होगी। Centripetal force is equals to m v square by r या एम आर ओमेगा स्क्वायर। कहां लगेगा? जब भी circular motion होगा। जब भी दुनिया में किसी भी कोने में कहीं भी भी circular motion है तो सेंट्रीपिटल फोर्स डेफिनेटली डेफिनेटली है। पर बात जो मजे की है वो आज मैं समझाता हूं कि सेंट्रीपिटल फोर्स होती नहीं है, होती नहीं है। ए, कैसी पहेली है ये, कैसी पहेली जिंदगानी, नहीं होती है। सेंट्रीपिटल फोर्स जैसी कोई फोर्स होती नहीं है। एक्चुअल में एक्चुअल में कोई फोर्स सेंट्रीपीटल फोर्स बन जाती है, सेंट्रीपीटल फोर्स बन जाती है। तुमने मेरा लॉज ऑफ मोशन का वीडियो देखा है? हाँ कि ना भाई? लॉज ऑफ मोशन का वीडियो देखा है? Laws of motion zero one zero two, तुम जीरो वन देखना, मैंने उसमें काइंड्स ऑफ फोर्स डिस्कस की है, टाइप्स ऑफ फोर्स डिस्कस की है, और टाइप्स ऑफ फोर्स में सेंट्रीपीटल फोर्स का नाम नहीं था। इसका मतलब सेंट्रीपीटल फोर्स होती नहीं है, कोई एक्चुअल में फोर्स होती है जो कि सेंट्रीपीटल फोर्स बन जाती है। कोई ना कोई फोर्स होती है which behaves as centripetal force. Clear हुई बात? नहीं आया सर, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया। चलो देखते हैं। मान लो एक बंदा है, यहां पे स्टोन को फंसा के स्ट्रिंग को हाथ से पकड़ के जम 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 घुमा रहा है, जम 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 जम। जब स्टोन घूमता है बच्चों तो स्टोन को अंदर की तरफ खींचने वाली फोर्स होती है टेंशन। स्ट्रिंग में कौन सी फोर्स लगती है? टेंशन। क्या आपने कहीं सेंट्रीपीटल फोर्स देखी? नहीं। यही टेंशन क्या बन जाएगी? Centripetal force. The net force towards center, note my words, note my words, net force towards center, net force towards center is centripetal force. फिर से बोल रहा हूं, net force towards center is centripetal force. इस बात को याद कर लो, इस बात को याद कर लो, यहां पे जो डाउट है ना निकल जाएगा। बड़े से बड़ा क्वेश्चन इस लाइन से सॉल्व होगा, इस लाइन से बड़े से बड़ा क्वेश्चन इस लाइन से सॉल्व होगा। The net force towards center is centripetal force. कहीं पे भी कोई नई फोर्स है ही नहीं यार, कोई ना कोई पुरानी फोर्सेस का जो रिजल्टेंट है, जो सेंटर की तरफ जा रहा है, जो टोटल सेंटर की तरफ फोर्स होती है, उसी का नाम हम दे देते हैं सेंट्रीपीटल फोर्स। नहीं आया, नहीं आया। जैसे मान लो अगर आपने देखा हो तो हमने एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपको पढ़ाया है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अगल बगल घूमते हैं। अरे एटम में आपको पता ही होगा electron revolves around the nucleus, पुराना जो मॉडल था बोहर वाला, ये सब पढ़ा है ना कि इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमता है। इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज, न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज, तो इनके बीच में लगती है electrostatic force of attraction, electrostatic force of attraction. यानी इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस किस फोर्स से खींचता है? Electrostatic force of attraction. और यही फोर्स इस टाइम क्या बन जाएगी? Centripetal force. The net force towards centre becomes itself becomes itself centripetal force. जैसे हम बोले आपसे रे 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 और कौन सा एग्जाम्पल दें, <clears throat> तुम पास आए। मान लो यहाँ पे सन है, सन के पास नहीं जाने को है, और यहाँ पे अर्थ है, ये अर्थ तो बड़ा बन गया सन से, छोटा होना चाहिए ना। ये रहा अर्थ। अच्छा ये अर्थ, ये सन। अब अर्थ को सन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है विथ ग्रेविटेशनल फोर्स। सबने पढ़ रखा होगा, क्लास नाइन टेन का सिलेबस है भाई साहब। अर्थ को सन अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ विथ ग्रेविटेशनल फोर्स, और यही ग्रेविटेशनल फोर्स बन जाएगी centripetal force, because it is net force toward centre. किसी भी circular motion में जो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर है उसी को हम बोल देते हैं कि वो क्या है, centripetal force. M V square by R या M R omega square. The net force toward centre is called the centripetal force. कहीं कभी एग्जाम्पल हो, कैसे भी एग्जाम्पल, बहुत एग्जाम्पल आएंगे, पूरा चैप्टर आने वाला है यार, एग्जाम्पल्स तो भरे रहेंगे। बस ये याद रखना है आपको कि ये सेंट्रीपिटल फोर्स होती नहीं है, ऐसी कोई नई फोर्स मत लगा देना सेंट्रीपिटल फोर्स। आप ये समझना कि जो भी नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर है वो सेंट्रीपिटल फोर्स है। तो क्या ये फोर्स इमेजिनरी है? नहीं, ये रियल है, ये रियल है। अगर सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं होगी तो कोई घूम नहीं पाएगा। बस ये फोर्स कोई और फोर्स बना के इसको देती है। हमने एक मतलब एक एक कंसेप्ट बना लिया हमने कि कहीं पे भी circular motion होगा और circular motion में जो टोटल फोर्स हमें टुवर्ड सेंटर दिख रही होगी उसका नाम हम दे देंगे सेंट्रीपिटल फोर्स। क्लियर? जैसे मान लो कोई बॉडी री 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 गोल गोल घूम रही है, उस पर एक फोर्स बाहर लग रही है, एक फोर्स अंदर लग रही है, एफ वन एफ टू, एक फोर्स बाहर एक फोर्स अंदर, ये बॉडी गोल गोल घूम रही है, एक फोर्स बाहर एक फोर्स अंदर। तो जो टोटल फोर्स सेंटर की तरफ है उसका नया नाम जो है वो है सेंट्रीपिटल फोर्स। इससे ज्यादा क्लियर सेंट्रीपिटल फोर्स मुझे नहीं लगता आपको कोई बता सकता है। मतलब हो सकता हो यही कोई बताए, इससे ज्यादा क्लियर कोई नहीं बता सकता। यही है सेंट्रीपिटल फोर्स। किसी भी circular motion में जो टोटल फोर्स टुवर्ड्स सेंटर है उसका एक नया नामकरण करके बोल दिया कि ले भाई जो टोटल फोर्स टुवर्ड्स सेंटर थी आज से उसका नाम सेंट्रीपिटल फोर्स। क्लियर है? क्लियर है? क्या बात सर, दिमाग खुल गया। मैं तो सोचा सेंट्रीपिटल फोर्स नया फोर्स है। कोई नया फोर्स नहीं है, कोई पुरानी फोर्स होगी जो सेंट्रीपिटल फोर्स बनकर जिंदगी में हमारे सामने आएगी। अच्छा चलो एग्जाम्पल लेना स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने देखा ये मेरे वीडियो में न्यूमेरिकल्स के अराउंड कहानी घूमती है। मान लो ये एक मास m है और मान लो यहाँ इसको हाथ से मैंने पकड़ा है और ये रेडियस r है और इसको मैंने घुमा दिया with angular velocity omega, zoom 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 zoom. अब मैं आपसे पूछूं what is the tension in string, इस टाइम स्ट्रिंग में टेंशन क्या है? तो आप बोलोगे कि भैया टेंशन कौन सी फोर्स बनेगी इस बार, सेंट्रीपिटल फोर्स। जो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर है वही क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो सेंट्रीपिटल फोर्स कितनी होती है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, और यही किसकी वैल्यू हो जाएगी इस टाइम, टेंशन की। तो इस सवाल में आपसे टेंशन पूछता है, आप बोलो टेंशन तो क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स। खट्टा खचक्खू, सवाल खत्म। अच्छा देखो अगला सवाल देखो, थोड़ा सा मैं बढ़ाता हूं।
यहां पे एक रॉड है, ध्यान देंगे, मजाक नहीं करेंगे। एक मास लगा है वन के जी का, एक मास लगा है टू के जी का, एक मास लगा है थ्री के जी का। <clears throat> ये एक स्ट्रिंग है मैंने बांधी है, इस स्ट्रिंग से एक मास वन के जी का, एक टू के जी का, एक थ्री के जी का। यहां से यहां तक की लेंथ है मान लो वन मीटर, यहां से यहां की लेंथ है मान लो टू मीटर, और यहां से यहां तक की लेंथ है मान लो थ्री मीटर्स। <coughs> ये एक रॉड है, रॉड पे सब बंधे हुए हैं, ठीक है। रॉड पे एक स्ट्रिंग बंधी हुई है, ये स्ट्रिंग बंधी हुई है रॉड पे, ठीक है। एक मास वन के जी का, एक टू के जी का, एक थ्री के जी का, लाइन से बंधे हुए हैं। फिर मैंने क्या किया कि इस रॉड को ऐसे ऐसे घुमा दिया, मतलब इन पूरे मासेस को ऐसे ऐसे घुमाया। इस रॉड को मैंने इधर घुमा दिया with angular velocity omega is equals to two radian per second, ठीक है। इसको मैंने zoom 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 करके घुमा दिया। एक सेकंड में दो रेडियन का एंगल चलेगा, एक सेकंड में दो रेडियन का एंगल ये चलेगा। ऐसे जुम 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 घूमना चालू। अब मैंने पूछा what is the tension over here, here and here, calculate calculate tension in in all the strings. जो सभी स्ट्रिंग्स हैं उनमें आप टेंशन का कैलकुलेशन करके दिखाइए, ठीक है। तो भैया रे इसको शुरू करते हैं। ओके चलो भाई इसको स्टार्ट किया जाए। कैसे करेंगे? यहां पे टेंशन का डायरेक्शन कहां पे होगा? अंदर की तरफ, मैंने इसको बोला टी। यहां पे टेंशन किधर होगा? मैंने हमेशा बताया tension is away from the point, तो इस पॉइंट पे टेंशन देखोगे तो यहां से दूर भागेगा इधर, और यहां पे टेंशन देखोगे तो अवे फ्रॉम the point इधर। अब देखो ये और ये स्ट्रिंग चेंज हो गई है, स्ट्रिंग चेंज तो टेंशन चेंज, तो यहां पे टेंशन बोला टी वन और ये भी टी वन, क्योंकि ये स्ट्रिंग तो सेम है। ये और ये स्ट्रिंग डिफरेंट थी तो यहां पे टी लिया, यहां पे टी वन, ये स्ट्रिंग सेम है तो टी वन टी वन। फिर यहां पे टेंशन देखोगे तो टू से अवे दूर भागेगी इधर, यहां पे देखोगे थ्री से अवे दूर भागेगी इधर। फिर से स्ट्रिंग चेंज हो गई, मैंने बोला टी टू टी टू, तो तीन टेंशन है इसमें, टी, टी वन और टी टू, क्योंकि तीन अलग अलग स्ट्रिंग है। अच्छा भैया अब <clears throat> हमें तीनों टेंशन निकालनी है, कहां से शुरू करें? चलो यहां से स्टार्ट करते हैं, थ्री के जी मास से। थ्री के जी मास से स्टार्ट करते हैं। ये रहा थ्री के जी का मास, ठीक है। इसके ऊपर इधर तरफ फोर्स लग रही है टी टू, इसका रेडियस कितना है हमारा? इसका रेडियस है कितना? थ्री मीटर्स। यहां से कितनी दूर है ये? थ्री मीटर्स दूर है। अच्छा, ये किस एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा? Omega is equals to two radian per second. हाँ, ध्यान देंगे कि तीनों की एंगुलर वेलोसिटी सेम होगी, तीनों की एंगुलर वेलोसिटी, तीनों सेम एंगल घूम रहे हैं सेम टाइम में। ये जो तीन मासेस हैं तीनों सेम एंगल घूम रहे हैं सेम टाइम में, है कि नहीं? मान लो ये तीस डिग्री मुड़ा तो ये भी तीस डिग्री मुड़ेगा, ये भी तीस डिग्री, मतलब तीनों की एंगुलर वेलोसिटी सेम है। और यहीं पे मैं ये भी बताना चाहूंगा कि तीनों की लीनियर वेलोसिटी डिफरेंट है। लीनियर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है आर ओमेगा, एंगुलर वेलोसिटी तीनों की सेम रहेगी, तीनों बराबर बराबर के एंगल घूमेंगे। जैसे मान लो एक सेकंड में ये वाला मास तीस डिग्री पीछे गया तो ये भी तीस डिग्री पीछे, ये भी तीस डिग्री पीछे, पर लीनियर वेलोसिटी तीनों की डिफरेंट रहेगी। इस वाले की सबसे ज्यादा क्योंकि इसका रेडियस सबसे बड़ा, इसकी उससे कम, इसकी उससे कम। होता है कि नहीं? कोई पत्थर छोटे से धागे में बांध के घुमाओ, कोई पत्थर छोटे से धागे के बांध घुमाओ तो इतनी तेज नहीं लगेगा, और उसी पत्थर को लंबे से धागे में बांध के जोम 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 घुमाओ तो हालत खराब हो जाए। जैसे वो मैरी गो राउंड वाला झूला होता है, मैरी गो राउंड वाला गोल गोल जिसमें ऐसे खड़े होते हैं, गोल गोल घूमता है, उसके जितने कोने में जाके खड़े होगे, जितने कॉर्नर में जाके खड़े होगे, रेडियस उतना बड़ा होगा, स्पीड उतनी ज्यादा होगी, डर उतना ज्यादा लगेगा। एंगुलर स्पीड सबकी सेम रहेगी क्योंकि एक ही स्ट्रिंग से बंधे हैं, बराबर बराबर एंगल घूम रहे हैं, पर लीनियर स्पीड सबकी अलग अलग होगी, जो वी होगा सबका अलग होगा। फील हुई ये बात कि नहीं? ये बात फील हुई कि नहीं कि जो भी बंदा सबसे दूर खड़ा होगा, जो भी चीज सबसे दूर होगी, उसकी वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी। अच्छा खैर अभी यहां पे हम लोग वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। तो सबकी एंगुलर स्पीड, इसकी भी ओमेगा, इसकी भी ओमेगा, इसकी भी ओमेगा। अच्छा भाई बहुत बढ़िया। अब ये बंदा circular motion में है तो इसके ऊपर centripetal force होगी। What is centripetal force? It is net force towards centre, net force towards centre. अब थ्री के जी पे सेंटर की तरफ एक ही फोर्स लग रही है, that is T to. तो एफ सी किसके इक्वल हो जाएगा? टी टू के। centripetal force का formula M R omega square is equals to T two. Mass कितना है? थ्री, रेडियस कितना है? थ्री, ओमेगा कितना है? टू, टू का square is four is equals to T two, three three जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। तो हमें टी टू की वैल्यू मिल गई थर्टी सिक्स न्यूटन। चलो एक तो सॉल्व हुआ। इस पे लगने वाली सेंटर की तरफ फोर्स एक ही है टी टू, और जो सेंटर की तरफ फोर्स है वही बनेगी centripetal force, M R omega square. M की जगह रखा थ्री, are की जगह रखा थ्री, ओमेगा की जगह रखा टू का स्क्वायर, थ्री नाइन फोर थर्टी six. चलो एक सॉल्व हो गया। अच्छा बहुत बढ़िया। अब आते हैं टू के जी के मास पे। टू के जी के मास पे इस पे एक फोर्स इधर लग रही टी वन, एक फोर्स इधर लग रही टी टू, एंगुलर वेलोसिटी इसकी भी टू, और इसका रेडियस इसका रेडियस कितनी दूर है फिक्स्ड पॉइंट से? Two metres. अब what is centripetal force? It is net force towards centre. इस पे नेट फोर्स टुवर्ड्स सेंटर कौन सी हुई? मेरे ख्याल से टुवर्ड्स सेंटर होगी T one minus T two. सही बता रहा हूं? इस पे net force towards centre, centre की तरफ कितनी फोर्स है? टी वन है और टी टू अवे है तो उसको माइनस कर दिया। T one minus T two किधर लगेगा? टुवर्ड्स सेंटर। बहुत सही। तो F C is equals to T one minus T two. F C की वैल्यू बोलो M R omega square, T one minus T two की value thirty six. T one minus T two clear है ना? इसके ऊपर सेंटर की तरफ टी वन लग रही, बाहर टी टू, तो टुवर्ड सेंटर टोटल फोर्स कितनी हुई? T one minus T two. Mass कितना है? टू के जी, रेडियस कितना है? टू, ओमेगा कितना है? टू का square four, T one minus thirty six, two two ज़ा फोर, फोर ज़ा सिक्सटीन, और थर्टी सिक्स इसमें ऐड हो जाएगा फोर्टी सिक्स और सिक्स फिफ्टी टू न्यूटन।
सही है, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और thirty six, that forty six और सिक्स फिफ्टी टू। तो T one comes out to be fifty two newtons. चलिए अब लास्ट में हमको टी कैलकुलेट करना है, तो टी के लिए हम आएंगे मास वन के जी पे। So we come to mass one K G, अंदर की तरफ फोर्स टी, बाहर की तरफ फोर्स टी वन, ओमेगा इसका भी टू, रेडियस इसका वन मीटर, छोटू सा। चलो भाई, what is centripetal force? Net force toward centre. इस पे सेंटर की तरफ कितनी फोर्स है? टी माइनस टी वन, सही है, टी अंदर टी वन बाहर, तो T minus T one, M R omega square. T कितना है नहीं पता, टी वन कितना है fifty two newton, M is one, R is one, omega is two, oh I am so sorry, <laughs> चार। अब इसको इधर ले आ रहे तो टी बन जाएगा बावन प्लस चार, छप्पन न्यूटन। तो टी is अब तक छप्पन, छप्पन न्यूटन। अच्छा है, बहुत अच्छा है, <laughs> सही है, क्लियर है, समझ में आया कि नहीं? तो इस तरह से हम अलग अलग टेंशन फोर्स निकाल सकते हैं यूजिंग the concept कि the centripetal force is the net force towards centre. I hope concept clear हो गया होगा। चलो भाई, एक सवाल और आता है कि इन तीनों में से सबसे पहले कौन सी स्ट्रिंग टूटेगी, तो आप निकाल के देख लो किसमें टेंशन सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा इसमें टेंशन आ रहा था छप्पन, जिसमें सबसे ज्यादा खिंचाव होगा वो सबसे पहले टूटेगी। ठीक है, इसको लॉजिकली भी सोच सकते थे, ये स्ट्रिंग तीनों का भार नचा रही है, ये स्ट्रिंग तीनों का वेट नचा रही है, तो इसके टूटने के ज्यादा चांस हैं। ये तो सिर्फ साइड वाले को पकड़िए, इसके टूटने के चांस कम है। जहां टेंशन ज्यादा हो वहां टूटने के चांस ज्यादा होते हैं, सिंपल भाषा में। ठीक है, अगर आपसे पूछे तीनों में सबसे पहले कौन सी स्ट्रिंग ब्रेक करेगी, तो आप टेंशन कैलकुलेट कर लो, जहां पे टेंशन ज्यादा वो स्ट्रिंग पहले ब्रेक करेगी। चलो भाई, अब इसी टॉपिक के अंदर मैं आपको एक नया टॉपिक पढ़ाता हूं, which is conical pendulum. Conical pendulum centripetal force का ही एग्जाम्पल है conical pendulum. What is conical pendulum? मान ले यहां से मैं एक बॉल को ऐसे लटका लूं और उसको गोल गोल घुमाना स्टार्ट करूं, ठीक है, जादू में गए, जादू में तुम लोग के जादू वादू होता है कि नहीं आजकल, है ना, वो जादू वो होता नहीं, वो किसी का नाम नहीं लेंगे अभी, कॉपीराइट आ जाएगा। <laughs> बहुत डर लगता है अब मुझको कॉपीराइट ना आ जाए, किस चीज़ पे आ जाएगा भरोसा नहीं होता। एक तो इतने लोग इस टाइम मेल कर रहे हैं, आप मेरे प्लेटफॉर्म से जुड़ जाओ मैं आपको इतना पैसा दूंगा, या मेरे से जुड़ जाओ मैं आपके वीडियोस यूज़, मतलब ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म एक नहीं छः छः बार मेल कर रहे हैं, हर बार पैसा बढ़ा देते हैं कि अब और पैसा दे दूंगा, अब और पैसा दे दूंगा। मैं बिकूंगा नहीं किसी प्लेटफॉर्म पे, ये भूल जाएं ये चीज़ें, देख रहे हो मेरा वीडियो, बंद करो मुझे मेल करना यार, मैं तो फोन नहीं उठा रहा हूँ, तो मेल का रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ, कुछ तो शर्म रखो यार, ये एकदम बेशर्म ही हो पैसा कमाने के लिए। मैं नहीं जुड़ूंगा तुम लोग से। एक बात बताओ मुझको बच्चों, आठ मिनट के वीडियो से I I T J E E qualify नहीं हो सकता। मुझे तो लगता है जितना मैं पढ़ा रहा हूँ ये भी बहुत कम है। मैं तो बार बार कहता हूँ मुझ पर पूरी तरह से डिपेंड मत हो यार, अपनी पढ़ाई करते रहो, मैं हेल्प कर रहा हूँ जितनी कर सकता हूँ, वो कंसेप्ट बताता हूँ जिसमें आप कंफ्यूज हो, ठीक है। बाकी पढ़ाई तो तुम्हें खुद करनी है। वो वो कहते हैं आठ मिनट का वीडियो बनाइए I I T J E E के लिए, आठ मिनट का, आठ मिनट तो मैं बताने में लग जाएगा कि centripetal force का एफ सी फॉर्मूला है, एफ सी बोलते हैं ये न्यूटन। आठ मिनट मुझसे कहता हूँ बंद करो यार मुझे मेल वेल करना, मैं नहीं रिप्लाई कर रहा। चलो वापस आते हैं। एनीवेज, हाँ तो तुमने जादू देखा है, मैं जादू पे था, <laughs> तो तुमने जादू देखा है है ना, जादू। तो <laughs> जादू में क्या होता है कि तुमने देखा होगा ऐसे पेंडुलम लेके ऐसे करते हैं, टिंग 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 टिंग, देखा होगा ना, वो हिप्नोटाइज वगैरह करते हैं। तो उसी बॉल को अगर मैं ऐसे नचाना स्टार्ट कर दूं, जुम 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 जुम, जैसे मान ले ये मेरे पास बॉल है, उसको मैं ऐसे नचाने लगूं, दिखाई पड़ रहा है, ऐसे दिखाऊं, ऐसे, इस तरह के पेंडुलम को हम बोलते हैं conical pendulum. कोन जैसा दिख ही रहा है, एक कोन बन जाएगा पूरा नचाते नचाते, दिख रहा है, ये पूरा एक थ्री डी में कोन बन गया नचाते नचाते, ये इस कोन को हम बोलते हैं conical pendulum. अब इसका हम टाइम पीरियड निकालेंगे, इसके ऊपर होने वाली कैलकुलेशन करेंगे, मतलब पूरा एनालाइज करेंगे। एक टॉपिक है हमारा ये conical pendulum. चलो आओ देखते हैं। अच्छा, मान लो इस बॉल का, इस बॉब का मास m है, ये स्ट्रिंग की लेंथ l है और ये एंगल हमारा थीटा है। इतनी इंफॉर्मेशन दी है और हमसे पूछा है आप इसका टाइम पीरियड कैलकुलेट करिए। I hope सबको पेंडुलम का टाइम पीरियड याद होगा। पेंडुलम का टाइम पीरियड होता है two pi under root L by G. यही टाइम पीरियड होता है पेंडुलम का बच्चों, two pi under root L by G. तो आओ देखें इसका यही आएगा कि कुछ और आएगा। आओ चेक करते हैं कि इसका टाइम पीरियड कैसे निकालेंगे। ठीक है, चलो पहले से बता दूं, तो इसका टाइम पीरियड बच्चों आएगा टू पाई अंडर रूट, सुनना, L cos theta by G. और याद भी करा देता हूं तुमको पढ़ाने से पहले topic. Two pi under root L by G जो पेंडुलम का टाइम पीरियड होता था नॉर्मल पेंडुलम का, उसमें एल जो लेंथ होती थी वो वर्टिकल लेंथ होती थी, सीधी लेंथ, सीधी लेंथ, सीधी लेंथ एल होती थी वहां पे पेंडुलम की सीधी सीधी लेंथ एल। तो यहां पे भी आपको इसकी वर्टिकल लेंथ उठानी है, खत्म। एल क्या होता है, एल को आप समझो वर्टिकल लेंथ। कभी भी पेंडुलम का सवाल आए घुमा फिरा के, अभी तुम पहुंचोगे सिंपल हार्मोनिक मोशन में, वहां पे भी बहुत से टाइम पीरियड के सवाल होंगे, तो वर्टिकल लेंथ ही लेते हैं। अब देखो एल का इधर जो कंपोनेंट आएगा, इस डायरेक्शन जो कंपोनेंट आएगा वो कितना होगा, एल कॉस थीटा, है ना, थीटा बाई जी। देखो एल का इधर जो कंपोनेंट आएगा वो क्या आएगा, एल कॉस थीटा, और वही क्या है, वर्टिकल हाइट। तो वर्टिकल लेंथ रखते हैं पेंडुलम में। चलो मैंने इतनी बातें आपको बता दी, अब देखते हैं ये सब कैसे होगा। यहां साइड में लिख लेते हैं कि टाइम पीरियड, टेंशन नहीं, time period two pi under root L cos theta by G आने वाला है। और देखते हैं कैसे होगा। चलो भाई, ये मास घूम रहा है किस सर्किल में, इस सर्किल में।
बहुत बढ़िया। इसके ऊपर इधर एक फोर्स लगेगी टेंशन की, अब टी टेंशन है वो टाइम पीरियड के लिए लिखा है टेंशन, ठीक है। अच्छा, और कौन सी फोर्स लगेगी? नीचे की तरफ इसका वेट एम जी। बहुत बढ़िया, मैं इसको ऐसे बना लेता हूं और टेंशन के कंपोनेंट्स करना स्टार्ट करता हूं। ये एंगल थीटा, तो ये एंगल थीटा, टेंडन का इधर कंपोनेंट टी कॉस थीटा और एक कंपोनेंट टेंशन का इधर आएगा टी साइन थीटा। बोलो सही है। यहां बना लेते हैं मास एम को, टेंशन का एक कंपोनेंट ऊपर आया टी कॉस थीटा, एक इधर आया टी साइन थीटा और नीचे एक फोर्स है एम जी। तो ये पार्टिकल ना नीचे गिर रहा है ना ऊपर जा रहा है, मतलब ये दोनों फोर्स बराबर होंगी। तो पहली इक्वेशन बनी T cos theta is equals to M G, ना ही ऊपर गया ना ही नीचे। एक फोर्स इधर लग रही है, किधर? Towards the centre. यही तो इसका सर्किल है। मान लेते हैं कि ये रेडियस are है, यहां सेंटर से ये डिस्टेंस, ये रेडियस are है, तो यही तो इसका सर्किल है। So what is the net force toward centre? Centre की तरफ टोटल फोर्स कितनी है? T sine theta. तो यही क्या बनेगी? Centripetal force. तो T sine theta is equal to centripetal force. Centripetal force कितनी होगी? M R omega square, M R omega square. तो सेंट्रीपीटल फोर्स जगह मैं लिख लेता हूं, क्या लिख लूं? M R omega square. हमने मान लिया इसकी घूमते वक्त एंगुलर वेलोसिटी कितनी है? ओमेगा। ये ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, ये हमने मान लिया। यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ ओमेगा का टर्म ही नहीं है, तो हमने मान लिया कि ओमेगा से घूम रहा होगा, जस्ट सपोज कर लिया, ठीक है। और centripetal force M R omega square. अब इसमें से इसको डिवाइड कर दो, इसमें से इसको डिवाइड कर दो, T sine theta upon T cos theta, T sine theta upon T cos theta is equals to M R omega square upon M G. M ने एम को मार दिया, टी ने टी को मार दिया, sine theta by cos theta कितना आया? टैन थीटा। लिखूं मैं? नहीं लिखता, चल sine theta by cos theta ऐसे ही रहने दो, आर ओमेगा स्क्वायर बटे जी। अब देखो सवाल में हमको आर दिया नहीं है, सवाल में हमको सिर्फ तीन वेरिएबल दिए थे, एम एल थीटा, are नहीं दिया है, तो हमको आर को निकालना पड़ेगा। तो ये ट्रायंगल देखो, ये वाला ख ख ख ख ख, ये वाला ट्रायंगल, ये थीटा, ये एल, ये आर। इस ट्रायंगल से बताओ एल का इधर कंपोनेंट एल कॉस थीटा और इस तरफ कंपोनेंट एल साइन थीटा, मतलब आर किसके बराबर है? एल साइन थीटा के। एल का इस तरफ कंपोनेंट एल कॉस थीटा, इस तरफ एल साइन थीटा। या ऐसे ना आया हो तो सिंपली समझो, इस ट्रायंगल के लिए, इस ट्रायंगल के लिए साइन थीटा की वैल्यू, साइन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी आर बाई एल। यहां से आर की वैल्यू कितनी? L sine theta. मैंने सिंपली बताया एल का इस तरफ कंपोनेंट एल कॉस थीटा, इस तरफ एल साइन थीटा, तो R anyways L sine theta आएगा। तो मैं आर को हटा के लिख लूंगा L sine theta. Sine theta ने साइन थीटा को मार दिया, यहां से ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आएगी G divided by L cos theta, और ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी under root G by L cos theta. तो हमको एंगुलर वेलोसिटी जो कि हमने सपोज की थी ओमेगा है, उसकी वैल्यू मिली G by under root under root G by L cos theta. ठीक है, क्लियर है इतना सब। ये भी याद रखना, कई बार क्वेश्चन टाइम पीरियड पे नहीं होता है, टेंशन पूछ लेता है, वेलोसिटी देकर, ओमेगा देकर, कुछ भी पूछ सकता है। तो तुमको ये पूरा तरीका भी आना चाहिए कि टेंशन लगाया, टी कॉस थीटा एम जी को बैलेंस करेगा, और टी साइन थीटा किधर है, टुवर्ड्स the centre, तो वो क्या बनाएगा, centripetal force which is M R omega square. चलो भाई इतनी चीजें मिटाता हूं। ओमेगा की वैल्यू आ गई है, उसको हम आगे इस्तेमाल करेंगे। ओमेगा की वैल्यू कितनी आई है हमारे पास, ओमेगा की वैल्यू आई है under root G by L cos theta. अब बच्चों जो टाइम पीरियड होता है, तो मैंने आपको पहले वीडियो में एंगुलर वेलोसिटी के वीडियो में ये चीज सिखाई थी कि ओमेगा का एक फॉर्मूला होता है two pi upon time period. अगर याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो अभी सीख लो। ओमेगा का एक फॉर्मूला होता है two pi upon time period. जैसे ओमेगा का एक फॉर्मूला ये तो याद ही होगा, टू पाई एफ। एफ क्या होती है, फ्रीक्वेंसी, टू पाई एफ, और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वन बाई टाइम पीरियड, तो वही है two pi by time period. तो खत्म। अब यहां से टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, टू पाई अपॉन ओमेगा। तो time period is equals to two pi by omega, यानी टू पाई अपॉन ओमेगा से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, under root L cos theta by G. Two pi by omega से डिवाइड करोगे, नीचे लाओगे तो रूट जी नीचे रह जाएगा, एल कॉस थीटा ऊपर चला जाएगा, और टाइम पीरियड की वैल्यू आएगी two pi under root L cos theta by G. Short में याद करने का तरीका क्या बताया मैंने कि पेंडुलम में हम कौन सी लेंथ लेते हैं, वर्टिकल लेंथ। पेंडुलम का टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, two pi under root L by G, और लेंथ कौन सी, वर्टिकल, तो एल का vertical component L cos theta. Clear है। ओमेगा कितना होता है, root G by L cos theta. कैसे निकाला समझ में आया। ओमेगा का टाइम पीरियड से रिलेशन टू पाई बाई, ये याद रखना, ये आगे जब तुम पढ़ोगे सिंपल हार्मोनिक मोशन, किताब के लास्ट में देख रहे होगे होगा वेव्स में सिंपल हार्मोनिक मोशन, जब वहां तक पहुंचेंगे, वेव नहीं है वैसे ये, उससे थोड़ा पहले वहां जब पहुंचेंगे तो ये वाली इक्वेशन बहुत काम आएगी। ठीक है, तो टाइम पीरियड निकल आया two pi under root L cos theta by G. अब इसी में आपसे बोलूं, मान लो theta tends to zero degree हो जाए, theta tends to zero degree मतलब ये एकदम सीधा हो जाए, तो कॉस जीरो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और time period two pi under root L by G, जो कि नॉर्मल पेंडुलम का फॉर्मूला होता है। थीटा जब जीरो को टेंड करेगा मतलब ये ऐसा हो जाएगा। अब तो ये पेंडुलम ही बन गया ना, अब ये स्विंग करेगा टू एंड फ्रो मोशन।
टिंग डिंग किच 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 ऐसे करेगा, तब ये नॉर्मल पेंडुलम और formula two pi under root L by G. तो आप समझ सकते हो कि ये फॉर्मूला सही है, क्योंकि इसमें एक कंडीशन जब हम लगा रहे हैं, थीटा को जीरो कर रहे हैं, तो एक सिंपल पेंडुलम का फॉर्मूला भी इससे डिराइव हो रहा है। तो ये था हमारा कॉनिकल पेंडुलम का टॉपिक और हमने यूज की सेंट्रीपीटल फोर्स की लॉजिक। क्लियर हुआ भाई? चलो इसी तरह से अब आपको मैं अगला कंसेप्ट पढ़ाने जा रहा हूं जो कि है मौत के कुएं का। मौत का कुआं। अब आप देखेंगे तीन बहादुर बाइकर्स इस मौत के कुएं में। कभी मेले वेले में गए हो? एक तो तुम्हारी जनरेशन मेरी जनरेशन से इतनी आगे चलेगी, मुझे लगता है मैं बुढ़ा हो गया। आप कमेंट करोगे यस सर आप बुढ़े हो गए हो, बूढ़े पढ़ा पढ़ाई करने आए हम यहां, तेरी बातें सुनने नहीं बुढ़े। अच्छा वो क्या हुआ है कि थोड़ा सुबह का माहौल है, अभी अभी जगा हूं तो बातें निकल रही हैं। मौत का कुआं, अंग्रेजी में जिसको आप डेथ वेल बोलते हो, death well, oh my god the bikers, zoom zoom zoom, देखा होगा ना बाइकर्स बड़े से जाल में ऐसे जूम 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 बाइक चलाते रहते हैं। तो वो कैसे एक्सप्लेन करेंगे, कैसे ऐसा हो सकता है, कैसे बाइकर्स ऐसे देखते हो ऐसे हॉरिजॉन्टल ग्राउंड पे चलते रहते हैं, मतलब ग्राउंड पे नहीं हॉरिजॉन्टल उस पे अपने केज पे जै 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 केज पे, और अपनी बाइक की साइलेंसर भी निकाल देते हैं, खूब आवाज करते हैं, है ना, शो के लिए, और उसको ऐसे ऐसे चलाते हैं बाइक को। तो उसको हम एक्सप्लेन करेंगे with the help of circular motion. मान लो ये वो बाइकर है, छोटा सा पॉइंट, ठीक है, बेइज्जती नहीं कर रहा बाइकर की, हम लोग फिजिक्स में सबको क्या बना देते हैं, पॉइंट मास। ये वो बाइकर है जो गोल गोल घूम रहा, ठीक है, इस सर्किल में गोल गोल घूम रहा। अब इसके ऊपर लगने वाली फोर्सेस कौन कौन सी हैं? एक तो इसका वेट जो इसको नीचे गिराना चाहता है एम जी, एक इस वॉल के द्वारा इस पे लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन, क्योंकि ये इसके साथ कांटेक्ट में है, नॉर्मल रिएक्शन कैसे लगेगा, ऐसे। अब नॉर्मल रिएक्शन डेफिनेटली उसको कौन सी फोर्स दे रहा होगा, centripetal force. नॉर्मल रिएक्शन किधर लग रहा है, टुवर्ड्स the centre, इसकी वजह से घूम रहा होगा। पर सवाल यह है कि ये बाइकर नीचे क्यों नहीं फिसल रहा, एम जी वाली फोर्स इसको नीचे गिरा रही होगी, इसको रोक के कौन रखा है, किसकी वजह से नीचे नहीं गिर रहा, गोल किसकी वजह से घूम रहा, नॉर्मल रिएक्शन की वजह से। क्लियर। नीचे क्यों नहीं गिर रहा? देखो जब ये दीवार से स्लिप करना चाह रहा होगा, दीवार से रिस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन करना चाह रहा होगा, तो जब भी दो सरफेसेस के बीच में रिलेटिव मोशन होता है तो कौन सी फोर्स आती है, फ्रिक्शन की। तो दीवार, ये वॉल, ये केज, इसके ऊपर लगाएगी ऊपर की तरफ फ्रिक्शनल फोर्स। टेंजेंशियल लगती है फ्रिक्शनल फोर्स, डायरेक्शन याद है, टेंजेंशियल क्यों लगी? क्योंकि ये नीचे गिरना चाह रहा था। फ्रिक्शन किधर लगता है, अपोजिट टू रिलेटिव मोशन, जिधर मोशन हो रहा हो या होने वाला हो। तो केज को डर लग रहा था ये नीचे गिर जाएगा, तो केज ने पकड़ के उसको ऊपर खींच दिया, because of friction force. Friction opposes relative motion. वो केज के रिस्पेक्ट में नीचे खिसकना चाहता था तो फ्रिक्शन ऊपर लग गया। ये नीचे क्यों नहीं गिर रहा? क्योंकि फ्रिक्शन इसको बचा रहा। फ्रिक्शन कम से कम इतना हो कि एम जी को बैलेंस कर सके। So friction force must be greater than equal to m g, वरना ये नीचे फिसल जाएगा।
और नॉर्मल रिएक्शन कौन सी फोर्स बना रहा? नॉर्मल रिएक्शन centripetal force बना रहा, एफ सी centripetal force को बना रहा है, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन किधर लग रहा? Towards the centre. मान लेते हैं अब ये जो भाई साहब घूम रहे हैं, इसका जो सर्किल का रेडियस है आर है, इनके घूमने की जो वेलोसिटी है वो v है और इनका जो मास है वो m है। ठीक है, जिस सर्किल में ये घूम रहे हैं उसका रेडियस are, इनका मास है m और वेलोसिटी है v। तो बच्चों centripetal force कितनी हो जाएगी? M V square by R, या तो क्या बोलते हो m r omega square. किसी भी टर्म्स में एग्जाम में दिया हो सकता है, एग्जाम में हो सकता हो v गायब करके ओमेगा दे दे तो ऐसे लिख लेंगे, v देगा तो ऐसे। तो भाई नॉर्मल रिएक्शन centripetal force के equal which is equals to m v square बटे आर। अब आप मेरे को बताओ, आप फ्रिक्शन मिनिमम चाहोगे कि मैक्सिमम? मैक्सिमम, ज्यादा से ज्यादा फ्रिक्शन हो ताकि ये रुका रह सके, नीचे ना गिरे। सो, बच्चों जो मैक्सिमम फ्रिक्शन होता है, आप मेरा फ्रिक्शन का वीडियो देखो अगर नहीं पता इस बारे में, वो होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन। मेरा बस यूट्यूब पे आपको टाइप करना है फ्रिक्शन जीरो वन Physicswallah, आपका चला आएगा कि फ्रिक्शन क्या होता है, लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, सब मिलेगा उसके अंदर। लिमिटिंग फ्रिक्शन बच्चों मैक्सिमम फ्रिक्शन होता है जिसकी वैल्यू होती है म्यू टाइम्स ऑफ एन, मतलब इस सरफेस के बीच का जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो म्यू है। इस टायर का, बंदे की जो टायर है और जो सरफेस है, जो केज है, उनके बीच का फ्रिक्शन कोफिशिएंट है म्यू। तो मैक्सिमम फ्रिक्शन हो सकता है म्यू एन। तो हम कोशिश करेंगे फ्रिक्शन मैक्सिमम हो, तो फ्रिक्शन की जगह हम लिख लेंगे mu N should be greater than equal to m g. और एन क्या बना रहा है? centripetal force, तो एन कितना हो जाएगा? एम we square बटे R is greater than equal to m g. M ने एम को मार दिया, यहां से आया v square must be greater than equal to g r बटे म्यू, या v should be greater than equal to under root g r बटे म्यू। मतलब इससे धीमी स्पीड पे वो चला तो वो गिर जाएगा। इसीलिए आप देखते हो बाइकर्स जो डेथ वेल में घूमते हैं, मौत के कुएं, मौत के कुएं आदत पड़ी है, मौत के कुएं में जो ड्राइवर घूमते हैं, जो बाइकर्स घूमते हैं, वो बहुत तेज स्पीड पे चलते हैं। कभी देखा धीमी स्पीड आराम से एकदम सफर कर रहे हो, गिर जाएंगे यार। धीमी स्पीड करेंगे तो स्पीड इस फैक्टर से कम हो जाएगी, और कम हुई तो वो फिसल जाएंगे। यानी डेथ वेल में घूमने के लिए हमें स्पीड ज्यादा से ज्यादा रखनी होगी, ठीक है। अब बहुत ज्यादा स्पीड पे पहुंचना भी पॉसिबल नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि हम दो सौ की स्पीड पे पहुंच सकते हैं, लिमिटेशन है बाइक की भी, और भी चीजों की लिमिटेशन है। तेज स्पीड में एक्सीडेंट अंदर हो सकता है, एक साथ तीन चार बाइक घूमती हैं, एक तो घूमती नहीं। तो हम कोशिश करेंगे कि ये v की वैल्यू थोड़ी कम ही रहे, बहुत ज्यादा स्पीड ना लेनी पड़े। V की मिनिमम वैल्यू कितनी होनी चाहिए? What should be the minimum value of v? It should be G R बटे म्यू। इससे कम पे तो गिर जाएगा।
हम बचाने के लिए क्या कर सकते हैं इस बात को, हम इस बात को बचाने के लिए क्या कर सकते हैं, अपने म्यू की वैल्यू को एडजस्ट कर सकते हैं टायर के हिसाब से। हम मोटा टायर ले लें, मोटे टायर लेने से हमें फ्रिक्शन ज्यादा मिलेगा, फ्रिक्शन ज्यादा होगा, म्यू की वैल्यू ज्यादा होगी, तो वेलोसिटी जो रिक्वायर्ड होगी वो कम होगी। हम टायर की ग्रेटिंग अच्छी लें, टायर पे आप देखते हो ग्रेटिंग होती है, इसीलिए कुछ टायर्स बहुत महंगे होते हैं, कुछ सस्ते। ये रेसिंग वाले टायर होते हैं, इनकी ग्रेटिंग अच्छी है, दीवार को अच्छे से पकड़ेंगे, इनमें डिवीजन बढ़िया से है, तो इसकी म्यू की वैल्यू ज्यादा होगी तो वेलोसिटी जो मिनिमम रिक्वायर्ड है वो और कम हो जाएगी, यानी और कम स्पीड में भी काम चल सकता है। ठीक है, सो ये कंडीशन अगर कोई पूछे कंडीशन क्या है, तो आप बोलोगे v greater than equal to under root G R by mu. हो सकता हो ओमेगा के ऊपर कंडीशन दे दे, तो आप centripetal force में एम आर ओमेगा स्क्वायर रख के यही प्रोसेस रिपीट कर देना। अगर ओमेगा के ऊपर कंडीशन चार ऑप्शन ओमेगा पे दिया हो कि कम से कम कितनी एंगुलर स्पीड हो, तो आप यहां पे एम आर ओमेगा स्क्वायर रख के यही प्रोसेस रिपीट कर देना। बात समझ में आई? तो क्यों स्पीड ज्यादा रखनी है ये भी समझ में आ गया, स्लो स्पीड में गिर सकता है इसलिए तेज चलते हैं। And this is the concept of मौत का कुआं। ठीक है, क्लियर हुआ? इसके बाद जब बैंकिंग ऑफ रोड्स आएगा तो उसमें भी यही कंसेप्ट लगेगा, थोड़ा और एक्सटेंडेड फॉर्म में। तो बच्चों मुझे लगता है centripetal force से रिलेटेड मैंने आपसे काफी बातें कर ली, और centripetal force से रिलेटेड बातें आगे के चैप्टर्स में आएंगी जब ग्रेविटेशन पढ़ेंगे, वहां पे centripetal force का यूज करेंगे। हमने एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा या केमिस्ट्री में, वहां पे यूज किया। तो centripetal force ऐसा नहीं है कि इस चैप्टर से रिलेटेड है, आप देख ही रहे हो, आपने पहले चैप्टर में वेलोसिटी वगैरह पढ़ी मेरे साथ, वेलोसिटी एक्सेलरेशन यूज होता गया, फिर आपने फोर्स पढ़ी, यूज होती जा रही है। तो जो चीजें पढ़ रहे हो सब आगे चलती जाएगी। मैकेनिक्स में यही है, ऐसे चलेगा ग्राफ। फ्रिक्शन पढ़ा था, यहाँ पे फ्रिक्शन यूज हुआ। आज centripetal force पढ़ा है, आगे centripetal force यूज होगी, है ना। तो ये चलता रहेगा सिलसिला। तो centripetal force ऐसे तो कभी खत्म नहीं हो सकती, बट जो मेन मेन टॉपिक्स थे उसमें वो हमने बताए। अभी आते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में, ठीक है। अभी इंट्रोडक्शन दिया है हमने सिर्फ आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब ये क्या है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बच्चों होती है एक pseudo force. If you know the concept of pseudo, very very good. If you don't know, you must watch my video pseudo force physics वाला, जहां पे मैंने आपको बताया है कि ये स्यूडो फोर्स होती क्यों है, कब लगती है। तो जितने लोग ने देखा हुआ है वीडियो अच्छी बात, जिसने नहीं देखा है यूट्यूब पे जाएं, टाइप करें pseudo force physics Wallah, pseudo force physics Wallah और देखें, और उसके बाद यहां पे आए, वरना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाउंसर जाएगी पूरी, कुछ समझ में नहीं आएगी। और अगर स्यूडो फोर्स आती है तो देखो, स्यूडो फोर्स अगर आपको आती है तो ये बताओ स्यूडो फोर्स कब लगती है, इनर्शियल फ्रेम में या नॉन इनर्शियल फ्रेम में, इनर्शियल में या नॉन इनर्शियल में। इनर्शियल नॉन इनर्शियल याद है आपको? इनर्शियल फ्रेम वो होते थे जिसका एक्सेलरेशन जीरो हो, नॉन इनर्शियल वो होते हैं जिसका एक्सेलरेशन not zero हो। अगर जो हमारा फ्रेम है, जितनी हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, जो हमारा ऑब्जर्वर है वो ऐसे फ्रेम पे बैठ जाए ऑब्जर्वर खुद ऐसे फ्रेम में पहुंच जाए जो एक्सेलरेटेड हो। नॉन इनर्शियल मतलब एक्सेलरेटेड फ्रेम, जहां पे एक्सेलरेशन जीरो ना हो। अगर ऑब्जर्वर खुद एक्सेलरेटेड फ्रेम में पहुंच जाए तो न्यूटन्स के लॉज वैलिड नहीं होते। जब न्यूटन्स के लॉ वैलिड नहीं होते तब हम यूज करते हैं सीडो फोर्स। सीडो फोर्स का डायरेक्शन होता है, सीडो फोर्स का डायरेक्शन होता है, डायरेक्शन होता है away from acceleration, opposite direction में। सीडो फोर्स का फॉर्मूला होता है एम ए और लगती है किधर? अपोजिट, एक्सेलरेशन के अपोजिट, यानी सीडो फोर्स का फॉर्मूला आप माइनस एम ए भी लिख सकते हो। जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन हो रहा है उस फ्रेम का उसके अपोजिट। इसीलिए मैं कह रहा हूं सीडो फोर्स Physicswallah टाइप करके देख लो अगर नहीं समझ में आ रहा। उस वीडियो में बहुत क्लियरली मैंने समझाया कि सीडो फोर्स कब लगती है, कहां लगती है। क्या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पढ़ना सर हमको जरूरी है? नहीं, जरूरी तो कुछ भी नहीं है, काम चल सकता है, है ना। तुम खाने में चाहो तो एक रोटी खा सकते हो, है ना, बिना दाल चावल के काम चला सकते हो, बिना सब्जी के काम चला सकते हो। काम चलाने की बात है, पेट तब भी भर जाएगा, जिंदगी तब भी चलेगी। मतलब बिना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के भी आई I T का, NEET का सवाल सॉल्व हो जाएगा, बस रास्ता बड़ा होगा। हम जितने भी टॉपिक्स बच्चों फिजिक्स में पढ़ते हैं वो फिजिक्स को टफ बनाने के लिए नहीं पढ़ते, इजी बनाने के लिए पढ़ते हैं। शुरू में वो टॉपिक टफ लगता है, जब समझ में आता है तो हम देखते हैं बड़े बड़े प्रॉब्लम इस कंसेप्ट से जल्दी सॉल्व हो रहे हैं। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पढ़ने से फायदा ये होगा कि बड़े बड़े प्रॉब्लम समझ में ज्यादा अच्छे आएंगे, ईजिली सॉल्व होंगे और कंसेप्ट और क्लियर होने लगेगा। ठीक, चलो अब पढ़ते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। एक सीडो फोर्स है, कब लगेगी? जब ऑब्जर्वर किस फ्रेम में हो? एक्सेलरेटेड फ्रेम में हो। किधर लगेगी? एक्सेलरेशन के अपोजिट। बस इतनी बातें हैं। अब जल्दी से मैं इसको समझाता हूं। जैसे मान लो वही हमारा क्वेश्चन है, ये हाथ है और ये हाथ में एक स्ट्रिंग है और यहाँ पे मास एम बना है, ठीक, अंदर की तरफ फोर्स लग रही है टेंशन की। अब आप सोचो कि आप इस मास के ऊपर बैठे हो, आप बहुत छोटे से हो, ठीक है, वैसे भी आप छोटे से हो पर आप बहुत छोटे हो गए, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल, बहुत छोटे, और इस मास के ऊपर बैठ गए। मुझे बताओ कैसा फील हो रहा है? इस मास पे अगर हम बैठे तो हमें लगेगा ना कि हम बाहर जाने वाले हैं, ऐसी फीलिंग आएगी ना। इस मास पे हम बैठे हैं, ये गोल गोल घूमे, जब कोई ऐसे ऐसे हम लोग को घुमाए तो हमें लगेगा अरे यार बाहर बाहर फेंकने वाले, हम तो बाहर गिर जाएंगे। क्यों ऐसा लग रहा है? क्योंकि हम इस मास एम पे बैठकर गोल गोल घूमने लगे हैं, जिसकी वजह से हम कैसे फ्रेम में आ गए हैं? एक्सेलरेटेड फ्रेम में। ये मास एम एक्सेलरेट कर रहा है कि नहीं? बिल्कुल कर रहा है। गोल गोल जो भी चीज घूमती है उसके पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है। ये मास एम की वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, मतलब इसके पास एक्सेलरेशन है। तो इस मास एम पे बैठते ही हम कैसे फ्रेम पे पहुंच गए? एक्सेलरेटेड फ्रेम, यानी कि नॉन इनर्शियल फ्रेम। और नॉन इनर्शियल फ्रेम में हम कौन सी फोर्स लगाते हैं? Pseudo force.
Pseudo force का फॉर्मूला होता है minus M A, M mass उस पार्टिकल का जो इस पे बैठा है यानी तुम्हारा, ठीक है, और ए एक्सेलरेशन उस पार्टिकल का, और किधर लेंगे हम, अपोजिट डायरेक्शन में। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन यहां पे था। अब यहां पे हम बात करेंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की। सेंट्रीफ्यूगल जो कि होती है स्यूडो फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कैसी फोर्स है? Pseudo, it's not real. Yes, centrifugal force is unreal, है नहीं, हम इमेजिन करते हैं। जैसे हम इस मास पे बैठे तो हमें लग रहा है हम बाहर गिरने वाले हैं, ऐसा लगेगा नहीं जब घूमेगा, कस के गोल गोल घूमे तो हमें लगेगा हम बाहर जाने वाले हैं। तो ये जो बाहर जाने वाली फोर्स है ये हम फील कर रहे हैं, this force directed outward is centrifugal force, centrifugal force, ठीक है। अगर बाहर से देखते, हम इस चीज को बाहर से ऑब्जर्व करते हैं, हम कहते हैं ये चीज सर्कल में घूम रही है, मतलब सेंटर की तरफ फोर्स होगा, तब हम बोलते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। जब इसी फ्रेम में घुस गए तब लगाएंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स सिर्फ तब लगाएंगे जब आपका फ्रेम खुद रोटेटिंग हो, जब आप उस फ्रेम में पहुंच जाओ, जो ऑब्जर्वर है वो वहां पहुंच जाए जो गोल गोल घूम रहा है, ऑब्जर्वर यहां बैठ गया इसी मास के ऊपर, तब आप लगाओगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और बाहर से देखोगे तो लगाओगे centripetal force. Am I clear? I hope I am clear, एकदम क्लियर हो गया होगा। अगर बाहर से देखेंगे तो कौन सी फोर्स? सेंट्रीपिटल, और फ्रेम के अंदर जाके देखेंगे तो कौन सी फोर्स? सेंट्रीफ्यूगल। क्लियर? बहुत बढ़िया। अब इक्वेशन वही बनने वाली है। अच्छा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला यहां से minus M A C centripetal acceleration, यानी minus M V square by R, वही बनेगा फॉर्मूला। यानी टेंशन किसके इक्वल होगी इस टाइम? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के। खत्म, फॉर्मूला वही आएगा जो सेंट्रीपिटल में आया था, M V square by R, या बोल दो minus M R omega square. Minus क्यों लगा रहे हैं ये बताने के लिए कि जो ओरिजिनल एक्सेलरेशन होता है फ्रेम का, जो ओरिजिनल एक्सेलरेशन होता है फ्रेम का, इस फ्रेम का ओरिजिनल एक्सेलरेशन किधर है? अंदर, उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगती है स्यूडो फोर्स। और यहां पे कौन सी स्यूडो फोर्स है? Centrifugal force. अब जो बंदा इस मास एम के ऊपर बैठा है, हम ही बैठे हैं, तो हम गोल गोल घूम रहे हैं, क्या हम बाहर जा रहे हैं? नहीं जा रहे, मतलब हमें कोई फोर्स अंदर की तरफ है जो बचा रही है, कौन सी? टेंशन। तो हम कहते हैं, हम सोचते हैं कि हम इक्विलिब्रियम में हैं। इस फ्रेम में बैठकर हम सोचते हैं हम इक्विलिब्रियम में, ना हम बाहर जा रहे हैं ना हम अंदर। बाहर से ये सब नहीं लग रहा, जब फ्रेम में बैठ गए तब हमें लग रहा है ना हम अंदर जा रहे हैं ना बाहर, मतलब जितनी फोर्स अंदर उतनी फोर्स बाहर। तो हम यहां पे अब कह देंगे, हम यहां पे अब ये कह देंगे कि tension is equals to F centrifugal.
And tension will be equal to again M R omega square. और पिछली बार भी टेंशन यही आया था स्ट्रिंग वाले में, एम आर ओमेगा स्क्वायर। तब आप बाहर से ऑब्जर्व कर रहे थे, अब आप फ्रेम के अंदर से ऑब्जर्व कर रहे हो। कोई नई फोर्स नहीं है यार, सिर्फ कंसेप्ट का खेल है। अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स देखनी है तो उसी फ्रेम में बैठ जाओ जो गोल गोल जो गोल गोल जो गोल गोल घूम रहा है। जैसे मैं कॉनिकल पेंडुलम समझा दूं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से, मैं सारे क्वेश्चन सेंट्रीफ्यूगल से भी समझा सकता हूं सारे। जल्दी से देखो कॉनिकल पेंडुलम, जल्दी से, अब तो कंसेप्ट आता है। Length L, angle theta, mass M, यही था, घूम रहा है ओमेगा से, इधर टेंशन टी लगेगा, इधर एंगल थीटा, इधर कंपोनेंट टी कॉस थीटा, इधर कंपोनेंट टी साइन थीटा, नीचे की तरफ एम जी। अब आप कहां बैठ जाओ, इस मास एम के ऊपर। मास एम पे बैठोगे, गोल गोल घूमेगा, तुम्हें लगेगा बाहर जाने वाले हो। बाहर किस फोर्स से जाने वाले हो? सेंट्रीफ्यूगल से। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला बोलो, वही है जो सेंट्रीपिटल का, M R omega square. Away from the centre लगाना है। अब आप जब इस मास एम पे ही बैठ गए हो तो आपको लगेगा गोल गोल तो घूम रहे हैं, पर है तो इक्विलिब्रियम में, ना हम बाहर जा रहे ना हम अंदर जा रहे। आप इस मास एम पे बैठ गए, ना आप बाहर जा रहे ना आप अंदर जा रहे, तो आप बोलोगे जो ये टी साइन थीटा है जो किधर लग रहा अंदर, that should be equal to बाहर वाली force centrifugal M R omega square. जो ऊपर की फोर्स है वो नीचे की T cos theta is equals to M G. यही इक्वेशन तो वहां पे भी बनी थी जब सेंट्रीपिटल से खेल खेला था, यही इक्वेशन यहां पे बनी जब सेंट्रीफ्यूगल से। फ्रेम चेंज करना है, जब इसके ऊपर बैठ के एनालाइज करोगे तब सेंट्रीफ्यूगल, जब बैठोगे तब तुम्हें लगेगा कि भाई हम तो इक्विलिब्रियम में, ना हम अंदर गए ना हम बाहर गए, तो जितनी टेंशन की फोर्स या जो भी फोर्स अंदर है वही फोर्स बाहर है। कब लगाएंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स? जब आप रोटेटिंग फ्रेम में चले जाओ, जब ऑब्जर्वर खुद रोटेटिंग फ्रेम में चला जाए तब। इसी क्वेश्चन को बाहर से अगर करते, इसी क्वेश्चन को मैं बाहर से देखता, इसी क्वेश्चन को मैं बाहर से देखता तो कोई सेंट्रीफ्यूगल फोर्स नहीं, तब मैं बोलता net force toward centre, net force toward centre is centripetal force. अब मैं बाहर से देख रहा हूं, अब मैं यहां से देख रहा, तो मैं कहता net force toward centre is centripetal force, फिर क्या बनता तब भी एम आर ओमेगा स्क्वायर। समझ में आ रही है बात? मैं कोई भी सवाल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से कर सकता हूं। डेथ वेल वाला सवाल देखो, ये रहा डेथ वेल, मौत का कुआं, ये रहा, यहां पे मास एम, फोर्स नीचे की तरफ एम जी, अंदर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन, ऊपर की तरफ फ्रिक्शन। अब मान लो इस मास एम पे मैं बैठ जाऊं तो अगर ये गोल गोल घूमेगा, मान लो ये गोल गोल घूम रहा we velocity से आर रेडियस में, आर रेडियस में we velocity से ये गोल गोल घूमेगा तो मुझे लगेगा मैं बाहर फेंकने वाला हूं, तो मुझे फील होगी बाहर की तरफ एक centrifugal force M R omega square, क्योंकि मैं इसके ऊपर बैठा हूं। मैं कैसे फ्रेम में हूं? रोटेटिंग फ्रेम में हूं। अब मुझे लगेगा ना मैं बाहर जा रहा हूं ना मैं अंदर जा रहा हूं, तो एन किसके इक्वल हो जाएगा? एम आर ओमेगा स्क्वायर, या जो भी लिखना चाहो M V square by R, जैसे लिख लो।
वो तो लिखने का तरीका है, वैल्यू इसकी वही है जो सेंट्रीपिटल की है। तो मैं लिख सकता हूं n is equals to m v square by r, और ऊपर की तरफ जो फ्रिक्शन है वो mg से ज्यादा होना चाहिए, तो friction should be greater than equal to m g। वही इक्वेशंस फिर रिपीट हो गई। तो चाहे मैं बाहर के फ्रेम से एनालाइज करूं, चाहे मैं रोटेटिंग फ्रेम से एनालाइज करूं, जो आंसर है वो सेम आएगा। क्लियर हुआ? फील अच्छा आता है। कहां पे, कहां पे, कहां पे अच्छा फील आता है? क्यों पढ़ रहे सेंट्रीफ्यूगल? काम कहां पे होगा, फायदा कहां पे होगा? दिखा दूं, दिखाऊं फायदा आपको? आओ देखो, देखो कहां पे फायदा होने वाला है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का। मान लो, ध्यान देना, अच्छा सवाल दे रहा हूं, ये एक बाउल है, नहीं अच्छा वो पहले ये कराता हूं, हाँ यहां बहुत बढ़िया फील होगा। मान लो ये एक डिस्क है, अरे भाई साहब यहां तो मजे आने वाले तुमको। ये एक डिस्क है, चक्का, चक्का, और चक्का घूम रहा है, शक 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 शक। यहां पे एक कीड़ा बैठा है, ठीक है, कीड़े बैठ जा, यहां एक कीड़ा बैठा है डिस्क के ऊपर। अच्छा डिस्क के ऊपर तुम एक कॉइन रख के देखो कभी, तो वो कॉइन और डिस्क नचा दो तो कॉइन बाहर की तरफ फेंक जाता है। डिस्क के ऊपर एक कॉइन रखो और डिस्क को नचा दो तो कॉइन बाहर की तरफ फेंक जाता है। कभी नहीं फेंकता, कभी फेंक जाता है। वो एक स्पीड होती है ना, थोड़ा धीमे नचाओ तो कॉइन रखा रहता है, थोड़ा और तेज नहीं, थोड़ा और तेज नहीं, थोड़ा और तेज, क्या सक बाहर निकल आया, एकदम सीधा ऐसे निकल आता है ना। तो उसको समझा रहे हैं कैसे होगा। मान लो इसके ऊपर एक चीटा बैठा है, चीटा मान लो यहां से एकदम कॉर्नर पे है मान लो, ठीक है, इस डिस्क के एकदम कॉर्नर पे है, आर रेडियस की डिस्क है और चीटा एकदम कॉर्नर पे है। चीटे का मास है m और डिस्क रोटेट कर रही है with angular velocity omega, zoom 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 zoom, horizontal पे है, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे है, zoom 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 घूम रही है ओमेगा से, ऐसे रखी है, जुम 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 जुम, और चीटा एकदम साइड में है। चीटे या कीड़े और डिस्क के बीच में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है। कीड़े और डिस्क के बीच में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है। क्वेश्चन है, what can be safe value of omega so that कीड़ा डजंट फ्लाई अवे, नहीं उड़ जाएगा तो, तो खुद स्लिप्स अवे बोलते हैं, ठीक है, फेंक ना जाए, फिसल के ऐसे बाहर ना चला जाए। सेफेस्ट वैल्यू क्या है? बहुत तेज स्पीड करोगे तो फेंक जाएगा, पता है। अब एक काम करो, आप चीटे की नजर से, कीड़े की नजर से कहानी को एनालाइज करो कीड़े की नजर से। मैं कीड़ा बैठ गया, अब मैं गोल गोल घूम रहा हूं, अरे मैं बाहर भाग रहा because of centrifugal force. मुझे बाहर की तरफ कौन ढकेल रही है? Centrifugal force. मैंने किसके फ्रेम से एनालाइज किया? कीड़े के। मैं बाहर से भी इसको सॉल्व करूंगा अभी क्वेश्चन को, बाहर के फ्रेम से भी। अभी कीड़े के फ्रेम से देखो, कीड़े के फ्रेम के सोचो तो कीड़े को लग रहा होगा कि मैं तो भाई रोटेटिंग फ्रेम पे हूं, तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा? सीडो फोर्स। मैं तो खुद गोल गोल घूम रहा हूं, तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा? सीडो फोर्स लगा दिया। अब इसको बचाने वाली फोर्स कौन होगी? वो होगी बच्चों फ्रिक्शन की force. Friction opposes relative motion, या अपोज करता है जहां मोशन होने वाला हो, टेंडेंसी ऑफ मोशन। तो टेंडेंसी ऑफ मोशन बाहर है तो फ्रिक्शन लगेगा अंदर, सरफेस और कीड़े के बीच में एक फ्रिक्शन आ जाएगा जो कीड़े को रोक के अंदर की तरफ रखा होगा। Now this friction force must be greater than equal to M R omega square, तभी तो ये बचेंगे। अगर ये फोर्स ज्यादा हुई तो ये फेंक जाएंगे। अब फ्रिक्शन कैसा होना चाहिए बताओ, कैसा होना चाहिए? मैक्सिमम। जितना ज्यादा फ्रिक्शन होगा उतनी देर बचा सकते हो, उतनी तेज स्पीड कर सकते हो, बढ़ाते जाओ स्पीड। अगर फ्रिक्शन ज्यादा है तो वो बचा रहेगा। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, हम आपसे बात कर चुके हैं, कितनी होती है? Mu times of N, which is limiting friction. तो जितना ज्यादा फ्रिक्शन मिलेगा उतना तेज घूमने के चांस हैं, उतना बच सकते हो। अच्छा, अब इस पे लगने वाली और फोर्स बताओ, तो इसको थोड़ा हॉरिजॉन्टल फ्रेम में देखो। ये रहा हमारा कीड़ा, नीचे की तरफ फोर्स लग रही होगी एम जी, ऊपर की तरफ डिस्क इसके ऊपर लगा रही होगी नॉर्मल रिएक्शन। तो नॉर्मल रिएक्शन किसके इक्वल हो गया? एम जी के। तो फ्रिक्शन जो मैक्सिमम वो कितना होगा? Mu m g. अब जो मैक्सिमम फ्रिक्शन है वो इस फोर्स से ज्यादा हो तभी इसको बचा पाएगा। अगर मैक्सिमम फ्रिक्शन भी इस फोर्स से कम है तो तो ये पक्का बाहर फेंक जाएगा। जो फ्रिक्शन मैक्सिमम हो सकता है अगर वो इससे ज्यादा हुआ तभी बचेंगे। और मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना होता है आपको बता दिया, तो मैक्सिमम फ्रिक्शन यहां पे ले लो, एफ मैक्स होना चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना है? म्यू एम जी, इसको मैं मिटा दूं, समझ में आ गया। मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना होता है, मैक्सिमम फ्रिक्शन होता कितना है? म्यू एन, और एन कितना है? एम जी, तो म्यू एम जी। अच्छा, mu m g should be greater than equal to m r omega square. M ने एम को मार दिया, यहां से omega square is less than equal to mu g बटे r, omega should be less than equal to mu g बटे आर. तो वही मैं बोल रहा था कि ओमेगा बहुत ज्यादा होगा तो ये गिर जाएगा, ये फेंक जाएगा, ये बाहर चला जाएगा। किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा। Omega should be less than और equal to under root mu g बटे आर. इससे ज्यादा ओमेगा हुआ तो ये भाई साहब गए बाहर। So what should be, what can be safe value omega so that कीड़ा doesn't slip away? Omega should be less than equal to under root mu g by r. Results को मेमोराइज मत करें, बोल्ड में बता रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों, रिजल्ट्स को याद मत करो, तरीके को याद करो, कंसेप्ट को समझो। रिजल्ट को मत रट लो कि यार ये इसका ये आंसर आता है। कंसेप्ट को समझो कि बाहर की तरफ जो फोर्स है वो अंदर की तरफ के फ्रिक्शन की मैक्सिमम फोर्स से तो कम हो।
फ्रिक्शन की फोर्स तो वेरिएबल होती है, चेंज होती रहती है, पर फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम फोर्स है उससे तो ये कम हो, तभी तो फ्रिक्शन बचा पाएगा। और फ्रिक्शन की मैक्सिमम फोर्स आपने ले ली, अब ओमेगा इससे भी बड़ा कर दोगे, ओमेगा को इससे भी बड़ा कर दोगे तो फ्रिक्शन उसको नहीं बचा पाएगा, क्योंकि फ्रिक्शन की औकात खत्म हो गई, फ्रिक्शन मैक्सिमम लग चुका है। ओमेगा अगर इससे बड़ा हुआ तो डेफिनेटली स्लिप कर जाएगा। इसीलिए अगर बहुत तेज डिस्क को घुमाते हैं तो वो बाहर चला जाता है। एक पर्टिकुलर स्पीड से ज्यादा पे घुमाते हैं तो कॉइन उस पर रखा हो, कोई भी चीज रखी हो, बाहर की तरफ फेंक जाती है, क्योंकि तब ओमेगा बहुत ज्यादा हो जाता है। ओमेगा की वैल्यू इससे कम हो तो काम चलेगा, क्योंकि फ्रिक्शन डिफाइंड है, फ्रिक्शन अपनी वैल्यू बहुत ज्यादा नहीं चेंज कर सकता, एक मैक्सिमम वैल्यू है, इससे ज्यादा वो इसको बचा नहीं पाएगा। क्लियर है, समझ में आया? चलिए एक सवाल और लेते हैं, एक सवाल और लेते हैं। चलो ये लेते हैं, एक टॉपिक ले लेते हैं, turning of a car on a curve. Banking नहीं पढ़ा रहा हूं, बैंकिंग अलग से पढ़ाऊंगा अभी, simple turning of a car on a curve. अच्छा ये बताओ मुझे कि बच्चों कार कैसे चलती है, कार कैसे चलती है? चिक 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 चिक, <laughs> ऐसा आंसर मत दो थ्री इडियट वाला, सर ऐसे चलती है कार। कैसे चलती है कार, है ना, तेल से। <laughs> कैसे चलती कैसे है, मैकेनिज्म क्या है, मैकेनिक्स क्या है, फिजिक्स क्या है कार की चलने की। टायर घूमता है, ठीक है, तो टायर घूमने से कार आगे क्यों बढ़ जाती है? फ्रिक्शन खत्म नहीं हुआ था वहां, फ्रिक्शन तो चलता रहेगा। अभी रोटेशनल में देखो फ्रिक्शन कितना भर भर के आना है, वर्क बाय एनर्जी, फ्रिक्शन खत्म नहीं हुआ है, अभी बहुत कुछ है। टायर कैसे घूमती है यार, मतलब कार कैसे चलती है? टायर गोल गोल घूम रहा है तो यार कोई चीज गोल गोल घूम रही है तो वो आगे क्यों बढ़ रही है? गोल गोल घूम रही है, गोल गोल घूमे, आगे क्यों बढ़ गई? जैसे कार के टायर्स हैं, ठीक है, ये गोल गोल घूम रहे हैं, मान लो कार के इंजन ने पावर जनरेट की और टायर को ऐसे घुमाया, इस टायर को भी ऐसे घुमाया, ऐसे गोल गोल। जब टायर सरफेस के रिस्पेक्ट में जब टायर सरफेस के रिस्पेक्ट में पीछे की तरफ भागना चाहता है, ओमेगा स्पीड से इधर जाना चाहता है, तो फ्रिक्शन को यह बात अच्छी नहीं लगती। फ्रिक्शन को लगता है कि टायर पीछे जाना चाह रहा तो हम टायर को आगे ले लेते हैं। फ्रिक्शन को यह बात नहीं अच्छी लगती कि ये टायर इसके रिलेटिव में पीछे, ये पॉइंट, टायर का ये पॉइंट सरफेस के रिस्पेक्ट में किधर जाना चाह रहा, पीछे, तो फ्रिक्शन किधर लगता है, आगे। तो कार को फ्रिक्शन चलाता है। नहीं बिलीव हुआ? फ्रिक्शन कार को रोकता भी है और चलाता भी है, दोनों काम करता है। कार को फ्रिक्शन चलाता है। आप टायर पे पार लगाते हो जिससे टायर घूमता है पीछे की तरफ, टायर रोड से पीछे जाना चाहता है, फ्रिक्शन उसको आगे ढकेलता है। It is friction जिसकी वजह से हम सब चल रहे हैं।
हम सब ग्राउंड को पीछे पुश करते हैं और पीछे पुश करने वाला पैर पीछे जाना चाह रहा है तो फ्रिक्शन आगे लगता है और हम चलते हैं। It is friction जिसकी वजह से हम सब चल पा रहे हैं। नहीं मान रहे? अच्छा मान लो कि हम आइस पे हैं, कीचड़ में हैं, दलदल में हैं। दलदल में कार चलती है? दलदल में कार नहीं चलती। कीचड़ में कार नहीं चलती। कीचड़ में आप देखा क्या होता है, टायर ज़ें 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 घूमता रहता है पर कार आगे नहीं बढ़ती। क्यों? क्योंकि कीचड़ में, दलदल में फ्रिक्शन नहीं होता। जहां पे बहुत मड होता है वहां फ्रिक्शन बहुत कम होता है। गीली मिट्टी जहां पे होती है वहां कार का टायर जू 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 घूमता रहता है और अंदर जाता जाता है, कार आगे नहीं बढ़ पाती क्योंकि फ्रिक्शन ही नहीं है। वो गोल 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 घूम रहा है पर आगे की तरफ फ्रिक्शन नहीं मिल रहा, इसलिए कार आगे नहीं बढ़ पा रही। भाई मडी लैंड में फ्रिक्शन कहां होता है? फ्रिक्शन तो सीमेंटेड रोड पे ज्यादा होता है ना। और भी बहुत से फैक्टर हैं फिर से, जैसे कार के टायर कितनी मोटी है, उस पर ग्रेटिंग कितनी अच्छी की गई है, ये सारे फैक्टर भी मैटर करते हैं। बट ओवरऑल कार चलती कैसे है? फ्रिक्शन से चलती है, ये बात समझ लो। रोटेशनल में तो पूरा डिस्कशन होगा इस पे जब रोटेशनल मोशन आएगा। अच्छा, आज के बाद कोई पूछे कार कैसे चलती है तो बोलना मत कि जूं <laughs> तेल से, बोलना कार चलती है इंजन की पार से जिससे टायर पीछे घुमाती है, और फ्रिक्शन से। अगर फ्रिक्शन ना हो तो कारें ना चल पाए। पर यहां हम कार चलने की बात नहीं कर रहे, यहां हम बात कर रहे हैं turning of a car on a curve. तो मान लो ये कर्व रोड है, यहां हम अपनी कार लेके आए, ठीक है ठीक है, आप अपनी कार लेके आए मारुति एट हंड्रेड, और आप घूमने की कोशिश कर रहे हो यहां से, ठीक है, आप घुमाने की कोशिश कर रहे हो। अच्छा, आप तो कार के अंदर हो, चलो आपकी फीलिंग लेते हैं, आपको क्या फील हो रहा होगा। ये आप हो, आप मान लो यहां से घूमना चाहते हो, वेलोसिटी v है आपकी टेंजेंशियली, और जो कर्व है वो are radius का है जिस कर्व पे आप घूमना चाह रहे हो, और आपका जो मास है, आपका और कार का सबका मिला के जो मास है वो m है। आपका, कार का, सीट का, जितनी भी चीजें कार के अंदर आप रखते हो सबका मिला के मास है। जब आप घूमना चाहते हो तो आपको एक फीलिंग आती है कि कार बाहर की तरफ भाग रही। कभी कार पे बैठो, आपके भाई लोग होते हैं, है ना, बड़े भाई लोग जो स्टाइल बहुत मारते हैं, वो कार बहुत तेज घुमाते हैं ना कर्व पे ऐसे, तो कार तो हमको लगता है हम बाहर की तरफ भाग रहे हैं। अगर आप साइड वाली सीट पे बैठो तो आप ऐसे बाहर की तरफ भागने लगते हो। कार अगर इधर टर्न कर रही है, कार अगर इधर, तो आप उधर भागने लगते हो। ऐसा होता है कि नहीं? आपको लगता है आपके ऊपर एक फोर्स लग रही है अपोजिट डायरेक्शन में। कौन सी फोर्स है वो? Centrifugal force. क्योंकि आप कौन से फ्रेम में हो? घूमने वाले फ्रेम में। ये जो बंदा है ये कौन से फ्रेम में है? घूमने वाले फ्रेम में। मतलब इस पूरी कार पे, पूरे सिस्टम पे, अगर हम इसी सिस्टम पे छोटा सा इंसान बनकर बैठ जाएं, इस पूरे सिस्टम पे हम बहुत छोटा सा इंसान बनकर बैठ जाएं और अब चीजों को ऑब्जर्व करें, तो हमें यह महसूस होगा कि ये पूरा सिस्टम बाहर की तरफ भागना चाह रहा है because of centrifugal force.
ऑब्जर्वर कहां चला गया है? रोटेटिंग फ्रेम में। ये ऑब्जर्वर अंदर वाला ले लो, अंदर वाले को भी लगेगा हम बाहर क्यों जा रहे हैं, तो उसके दिमाग में आएगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। हम कौन से फ्रेम में हैं? नॉन इनर्शियल, घूम रहे हैं एक्सेलरेटेड फ्रेम में। क्या लगेगी? सीडो फोर्स। कितनी लगेगी? एम we square बटे आर या एम आर ओमेगा स्क्वायर, जो भी दे रखा हो एग्जाम में, जैसे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही हो, M V square by R. वैसे भी कार घुमाते वक्त हमें अपनी एंगुलर स्पीड तो नहीं पता होती, कार के जो स्पीडोमीटर होता है उसमें तो वेलोसिटी दिखाता है कार की, एंगुलर स्पीड दिखानी, तो हम यहाँ पे वी की ही बात करें तो बेटर है। तो बाहर की तरफ लगी है और हम बाहर की तरफ स्किड भी कर जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा रोड एक्सीडेंट होते हैं, ज्यादातर मोड़ पे ही होते हैं। मोड़ पे हमारी बाइक फिसल के गिर जाती है। मोड़ पे आपने देखा है जब कार घुमा तो ई करके बाहर भाग जाती है। कई बार कार मुड़ती ही नहीं है, मुड़ने की कोशिश किया से ई और जाके उधर दीवार पे भिड़ गई, उधर जाके पोल पे भिड़ गया, सत्यानाश भिड़ गया। ये क्यों हुआ? Because of centrifugal force. पर हमेशा ऐसा नहीं होता ना, तो इसे संभालता कौन है? कार रोड के रिस्पेक्ट में बाहर भागना चाह रही तो फ्रिक्शन कार को अंदर लाना चाहेगा। भाई फ्रिक्शन का एक ही तो जिंदगी में पर्पस है, जो हो रहा है उसको अपोज करो, जो भी हो रहा है उसको अपोज करो। तो फ्रिक्शन को दिखा कि कार तो बाहर भागना चाह रही घूमने की वजह से, तो फ्रिक्शन ने टायर को किधर की तरफ खींचा? अंदर की तरफ। अब क्या कंडीशन है कि car will not slip, car will not slip की क्या कंडीशन है? यही कंडीशन है कि जो फ्रिक्शन है वो m v square by r से बड़ा हो। कौन सा फ्रिक्शन? जो मैक्सिमम फ्रिक्शन लग सकता है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से बड़ा हो। अगर मैक्सिमम फ्रिक्शन भी उससे छोटा हो गया तो उसका बचना तो इंपॉसिबल है। भाई फ्रिक्शन अपने आप को एडजस्ट करके मैक्सिमम तक लाया, अगर वहां पे बचा पाया तो ठीक, वरना तो ये गए। अच्छा, मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू आपसे बार बार बात हो गई है, लिमिटिंग फ्रिक्शन होती है जो कि म्यू एन होता है। अब देखो इसके ऊपर एक फोर्स नीचे की तरफ लगेगी एम जी, और रोड इसके ऊपर की तरफ एक फोर्स लगाएगा नॉर्मल रिएक्शन। मतलब मैं कार को वर्टिकल फ्रेम में देखूं, ये कार है, नीचे की तरफ फोर्स लगेगी एम जी और रोड इसके ऊपर लगाएगी नॉर्मल रिएक्शन। तो नॉर्मल रिएक्शन किसके इक्वल हो गया? एम जी के। तो मैक्सिमम फ्रिक्शन हमको मिल गया म्यू एम जी। तो हमारी जो म्यू एम जी वाली फोर्स है it should be greater than equal to m v square by r. यहां से एम एम मर गया, v square should be less than equal to mu g r, यही आएगा। V square must be less than equal to mu g r या v is less than equal to under root mu g r. Result मत याद करो, फिर मैं बोल रहा हूं, तरीका समझो। V should be less than equal to under root mu g r, मतलब बहुत तेज स्पीड पे टर्न लेना ठीक नहीं है, इसलिए प्रॉब्लम होती है। जब तेज स्पीड पे टर्न लेते हैं तो कार बाहर भागती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज्यादा बनता है और हम बाहर भागने के, बाहर गिरने के ज्यादा हमारे चांसेस हो जाते हैं।
स्पीड किससे कम होनी चाहिए? Should be less than equal to under root mu g r. इससे कम है तो काम चल जाएगा, इससे ज्यादा है तो आप बाहर फेंक जाओगे। Under root mu g r इससे कम हो या इसके बराबर, बस। इसके बाद फ्रिक्शन आपको बचा नहीं पाएगा, कोई नहीं बचा पाएगा, आप तो गए बाहर। क्लियर हुई ये बात, समझ में आई है? कंडीशन क्या लगाई मैंने? बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल, अंदर फ्रिक्शन, लगने वाला फ्रिक्शन जो मैक्सिमम हो सकता है वो इसको अगर बचा ले गया तो बचोगे। आप कहो सर स्पीड इससे कम हो जाए तो क्या होगा? तो है तो लेस देन इक्वल टू, अगर स्पीड कम होगी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम होगी, फ्रिक्शन भी कम हो जाएगा। फ्रिक्शन तो सेल्फ एडजस्टिंग होता है, फ्रिक्शन जीरो वन देख लो, फ्रिक्शन की वैल्यू चेंज हो सकती है। ये तो मैक्सिमम फ्रिक्शन है जो बचाने की कंडीशन में आएगा कि अरे तुम तो गिरने वाले आओ तुमको बचा लूं। इससे ज्यादा स्पीड में आपको कोई नहीं बचा सकता। ब्रेक वेक मारने से कोई काम नहीं होगा। अब ब्रेक मारने से आपकी स्पीड घटना स्टार्ट होगी, तब तक आप बाहर जा चुके होगे, सब कहानी खत्म, आप फिसल चुके हो, फ्रिक्शन आपको अब नहीं बचा सकता। सो, कार के स्लिप ना होने की कंडीशन मेरे पास जो आई है निकल के, सारी कहानियों को समझ के, स्लिप ना होने की, वो ये आई है, क्या आई थी? Friction should be greater than equal to m v square by r, और फ्रिक्शन मैक्सिमम, मैक्सिमम फ्रिक्शन हमारा mu n should be greater than equal to m v square by r, और एन की जगह हमने रख दिया एम जी, एम से एम मर गया और हमारा आया है v is less than equal to under root mu g r, ये कंडीशन आई है। अच्छा, और क्या तरीका है बचने का? और क्या तरीका है बचने का? मान लो गलती से हम तेज स्पीड में आ रहे हैं, हम तेज स्पीड में आ ही रहे हैं पहले से, तो बचने का तरीका यह है कि म्यू की वैल्यू बड़ी हो, म्यू की वैल्यू बड़ी होगी तो इसकी वैल्यू भी बड़ी हो जाएगी, हम और ज्यादा स्पीड तक जा सकते हैं, है कि नहीं? म्यू की वैल्यू बड़ी करने का तरीका मैं बता चुका हूं, अच्छे टायर्स यूज करिए, है ना, क्वालिटी टायर्स यूज करिए, जिससे आपके बचने के चांसेस ज्यादा होंगे। अब जैसे बारिश का दिन हुआ, बारिश के दिन में क्या होता है, रोड गीली हो जाती है, रोड गीली हो जाती है तो फ्रिक्शन कम हो जाता है, स्लिपिंग ज्यादा हो सकती है, मतलब म्यू की वैल्यू कम हो जाती है। जिस टाइम बारिश होती है उस टाइम स्लिपरी होता है ग्राउंड, म्यू की वैल्यू कम, म्यू की वैल्यू कम तो वी जो जा सकता है उसकी वैल्यू भी कम हो जाएगी। What is this v? This is maximum velocity. ये किसकी वैल्यू है? मैक्सिमम, है ना। वी जो मैक्सिमम हो सकता है, वी जो मैक्सिमम हो सकता है वो है म्यू जी आर. इससे ज्यादा स्पीड पे गिर जाओगे। अब बारिश के दिन पे क्या होगा, म्यू की वैल्यू कम हो गई तो मैक्सिमम स्पीड भी कम हो गई। अब उस टाइम आप तेज स्पीड में आए तो आप फिसल जाते हो, इसलिए बारिश में सबसे ज्यादा एक्सीडेंट होते हैं। स्पीड बढ़ा के आप टर्न लोगे, म्यू है नहीं, फ्रिक्शन है नहीं, बाहर बाहर कार बाहर की तरफ भागेगी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से, आप गिर जाओगे, है ना। Why does slipping occurs on turns when it is rainy? तो आप बता सकते हो when there is rain, when there is rainy season around us, then coefficient of friction decreases, hence the maximum velocity at which we can take turn decreases. So at high speed the chances of skidding is more, the chances of accidents are more.
अच्छा, तो तेज स्पीड में बचने का तरीका यही है कि म्यू की स्पीड, म्यू की वैल्यू ज्यादा हो तो काम बन जाएगा। और भी एक तरीका है, समझाता हूं जरा। आप मेरे को बताना कहां पे मरने के ज्यादा चांसेस हैं। मैं आपको दो ट्रैक दिखा रहा हूं। पहला ट्रैक है ऐसा और दूसरा ट्रैक है ऐसा। किसमें ज्यादा मरने के चांस हैं? और बड़ा बनाता हूं, इस वाले में कि इस वाले में, या ऐसा बना देता हूं तो और ही क्लियर हो जाएगा आपको। ले अब बता किसमें मरने के ज्यादा चांसेस हैं, इसमें कि इसमें? डेफिनेटली इसमें। नब्बे डिग्री का टर्न देखा है कभी? हमारे तो बहुत है ना इंडिया में, तो बहुत से टर्न ऐसे ही हैं। हम रोड से आते रहते हैं नाइंटी डिग्री जूम, ये तेजी से आ रहे हैं जूम, घूम पाएगी गाड़ी तेजी से? इतनी तेज कैसे घूम सकती है? प्रॉब्लम क्या हुई, नाइंटी डिग्री टर्न में जो रेडियस, जो सर्किल मिल रहा है, ये जो सर्किल मिल रहा है इसका radius very small, radius very small होने से आर बहुत छोटा हो गया। वी मैक्स कितना है? Mu ji are. अब आर बहुत छोटा हो गया तो मैक्सिमम स्पीड भी बहुत कम ले सकते हैं, थोड़ी सी स्पीड में भी एक्सीडेंट हो सकता है। नब्बे डिग्री टर्न पे हम बहुत धीमे चलते हैं। जब भी आपको दिखे टर्न बहुत शार्प है, टर्न शार्प है, शार्प टर्न का होने का मतलब क्या होता है कि रेडियस बहुत छोटा हो, वेरी स्मॉल रेडियस। तो स्मॉल रेडियस में मैक्सिमम स्पीड भी कम हो सकती है, थोड़ी सी भी स्पीड बढ़ाओगे वो मैक्सिमम से ज्यादा चली जाएगी, इस वैल्यू को क्रॉस कर जाएगी, तो भिड़ने के चांस ज्यादा है। इसीलिए आप देखते हो जहां वेल प्लान्ड होता है वहां पे बड़े बड़े रेडियस होते हैं, मतलब जो घूमने का चक्कर होता है वो बहुत बड़ा। जैसे आप फॉर्मूला वन रेसिंग वगैरह देखो तो उसमें जो ट्रैक होते हैं उनका कर्वेचर कितना बड़ा सा होता है, उनका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो कितना बड़ा, जो घूमते हैं वो कितने बड़े सर्कल में घूमते हैं, शार्प टर्न नहीं होते, बड़े बड़े टर्न होते हैं, तब भी उनकी तो स्पीड इतनी ज्यादा होती है, वो देखा है घुमाते तब भी वो स्किड करते हैं बाहर की तरफ। तो रेडियस बड़ा बनाने से क्या होता है कि मैक्सिमम स्पीड भी और ज्यादा ले सकते हैं। ठीक ठीक है, गांव में चले जाओ तुमको मिलेंगे, इसको बोलते हैं अंधा मोड़, आगे अंधा मोड़ है, है ना। तो ये कुछ तरीके थे टर्निंग के। चलिए लास्ट में एक सवाल और करते हैं, क्लास को आज खत्म करते हैं। मान लो यहां पे एक कटोरा है, एक बाउल है, ठीक है, और ये बाउल अपने सेंटर के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, स्पिन कर रहा है, रोटेट कर रहा है, जो बोलना चाहो बोल लो, रोटेट कर रहा है, स्पिन कर रहा है अपनी एक्सिस के अबाउट। स्पिन रोटेशन मोशन का एक पार्ट होता है, ठीक है, हाँ, स्पिन रोटेशन मोशन का एक पार्ट घूम रहा है। मान लो इसका रेडियस जो है वो आर है, कैपिटल आर। यहां पे मैंने एक मास रखा छोटा सा, स्मॉल एम, कॉइन रखा, कुछ भी रखा, कोई एक ऑब्जेक्ट रख दिया मास एम का।
अब आप बताओ, आप इमेजिन करो क्या होगा जब ये गोल गोल घूमेगा तो ये कॉइन थोड़ा ऊपर आ जाता है। जब ये स्पिन खूब तेज से स्पिन कराओगे, इस पूरे बाउल को खूब तेज स्पिन कराओगे तो ये कॉइन थोड़ा सा ऊपर आके रुकेगा, थोड़ा सा ऊपर आके। कहां पे? मान लो इसको हमने घुमाया और ये गोल गोल घूमता घूमता जुम जुम जुम, इसके ऊपर फोर्स सीधा लग रही है। इस मास के नजरिए से देखो, इस बेचारे के नजरिए से देखो तो ये किस फ्रेम में है? रोटेटिंग फ्रेम में। इसके ऊपर बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तो ये घूमता घूमता ऊपर आया थोड़ा और मान लो ऊपर आके इस जगह पे पहुंच गया घूमते घूमते, ठीक है, यहां तक आ गया। This is again what? Radius. अब हमसे पूछा है कि ये कितना ऊपर आया है, ये आप कैलकुलेट करके हमें बताओ। कितना ऊपर आया है मतलब ये कितना एंगल ऊपर आया है, ये कैलकुलेट करके बताओ। आप बताओ कितना एंगल ये ऊपर आ गया, क्यों आया? घूमने की वजह से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगी, इसकी वजह से घूमता घूमता एक ऊपर इस जगह पे आके ये इक्विलिब्रियम में आ गया। हमसे पूछा है find angle theta at which M remains at equilibrium in rotating bowl। इसमें बढ़िया हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का कंसेप्ट लगाएंगे और सवाल बड़ा आसान है। चलो पहले इस पे फोर्सेस देखते हैं कौन कौन सी है। हम रोटेटिंग फ्रेम के अंदर चले जाएं, अंदर चले जाएंगे तो एक फोर्स बाहर की तरफ मिलेगी, बाहर की तरफ। अच्छा, फोर्स किधर लगेगी? बाहर वाली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ये कौन से सर्किल में है? इसका सर्किल कैसा है इमेजिन कर पा रहे हो? ये है इसका सर्किल। इसका रेडियस भी कुछ और होगा, आर। ये वो रेडियस नहीं जिसमें वो घूम रहा, ये तो बाउल का रेडियस है बड़ा सा। यहां घूम रहा होता तो इस रेडियस में घूम रहा होता बड़े वाले में, ये तो अंदर कहीं गोल गोल घूम रहा है मतलब छोटे रेडियस में। ये तो इस जगह पे घूम रहा है, इस जगह इसका रेडियस छोटा स्मॉल are. मतलब जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगी, ये सर्किल है, यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ऐसे लगने वाली है एम आर ओमेगा स्क्वायर बाहर की तरफ। भाई किसी को ये तो नहीं लग रहा कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहीं और लगेगी? ये स्मॉल are capital R की कहानी समझ में आ रही है? गधे तो नहीं हो एकदम। ये इस रेडियस में नहीं घूम रहा, ये इस रेडियस में घूम रहा है, छोटे रेडियस में। ऐसे घूमते घूमते मान लो और ऊपर आ गया, जब बहुत ऊपर आ जाएगा यहां पे तब इसका रेडियस are होगा सर्किल का, अभी स्मॉल are है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर। और कौन सी फोर्स लगेगी इसके ऊपर? Weight M G. और कौन सी फोर्स? नॉर्मल रिएक्शन। ये सरफेस मास पे लगाएगा नॉर्मल रिएक्शन, और सर्किल का नॉर्मल रिएक्शन कहां से पास करता है? सेंटर से।
तो इसलिए नॉर्मल रिएक्शन ऐसे बनाया मैंने। पढ़ाया आपको मैंने ये बात की नहीं कि सर्किल में जब भी नॉर्मल रिएक्शन बनाओ, स्फीयर में जब भी नॉर्मल रिएक्शन बनाओ, पासेस थ्रू सेंटर। तो ये बना नॉर्मल रिएक्शन। तो इस मास पे लगने वाली फोर्सेस को एनालाइज करते हैं। इधर लगा नॉर्मल रिएक्शन, बाहर की तरफ लगा एम आर ओमेगा स्क्वायर और नीचे की तरफ फोर्स लगी एम जी। और ये मास किसमें है अब? Equilibrium in rotating bowl. तो हमें वो एंगल थीटा निकालना है, ये एंगल जिस पे ये इक्विलिब्रियम पे। तो बच्चों अगर मैं यहां से एक लाइन खींचूं, ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा, तो एन का इधर component N cos theta, N का इधर कंपोनेंट एन साइन थीटा। अब एन कॉस थीटा किसको बैलेंस कर रहा? एम जी को, ना ये ऊपर जा रहा ना नीचे। एन साइन थीटा अंदर की तरफ और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसको बाहर की तरफ ले जा रही, पर ये ना अंदर जा रहा ना बाहर, तो N sine theta is equals to M R omega square. सही है। इसमें से इसको डिवाइड कर देते हैं, नीचे वाले में से ऊपर वाले को डिवाइड कर दो, तो sine theta upon cos theta, क्योंकि एन से एन तो मर जाएगा, एन से एन तो मर जाएगा, is equals to R omega square upon G, क्योंकि एम से एम मर जाएगा, इसको इससे डिवाइड करोगे एन से एन कटेगा, इसको इससे करोगे एम से एम कटेगा। अच्छा, sine theta upon cos theta is equals to, अब देखो ये स्मॉल are question में गिवन नहीं था, क्वेश्चन में क्या गिवन था? Capital R, theta and mass M, सिर्फ इतना गिवन था कि इस स्फीयर का रेडियस are है, जिस एंगल पे आके रुका है थीटा है, जो कि निकालना है, ये भी फाइंड करना था, और मास इसका m है, यानी किस रेडियस में आके घूम रहा ये नहीं दिया था, यानी स्मॉल are एक वेरिएबल है, हमें जिसकी वैल्यू रखनी पड़ेगी। ये ट्रायंगल जरा देखो, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है, ट्रायंगल, इस ट्रायंगल से मुझे बताओ साइन थीटा किसके इक्वल होगा? आर बाई are के इक्वल होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। यहां से small r is equals to R sine theta, सही है। तो स्मॉल are की जगह R sine theta omega square बटे जी, साइन थीटा ने साइन थीटा को मार दिया, यहां से कॉस थीटा की वैल्यू आ गई, cos theta is equals to G upon R omega square and that is the answer. मिल गया थीटा। कोई हमसे पूछे थीटा की वैल्यू क्या है तो आप बोल दो कॉस इनवर्स जी बटे आर ओमेगा स्क्वायर. किस एंगल पे आके रुका? कॉस इनवर्स जी बटे आर ओमेगा स्क्वायर. इसी क्वेश्चन में एक कहानी और हो सकती है कि फ्रिक्शन भी आ जाए। अभी हमने बोला कि स्मूथ है, अभी ये स्मूथ कहानी चल रही थी, मान लो फ्रिक्शन भी आता तब क्या कहानी बनती। तो जानने के लिए देखो अगला वीडियो यार, एंजॉय करो, ऑल the very best.